शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें जयदाम शुभदाम देवी श्री चक्रस्तिता पराव वाच्सलाम मातरं सुषमाम विजया लक्ष्मी नमाम्याम वाच्सलाम वाच्स बाच्सलाम वाच्सलाम प्रप्रीन, बबना कोुदा कि वे रriccius लिगा। माइल से से अपाइ, मिप राइर लिगा का हला bzw लिग मिरी खेल रीगा माइल प्राइर कि भाइर न्लोम झाइर परना कि ब्र एला कि यृ यृ वोव कर ड़ कर दोड़ आइब गंगर सबने ट decía के ड़ा कर दो कर दो जा कर दो फ़ा था बार है कर दो आब तो जा न आझा लाग न आइब दो पार्ड़ बार कर दो Cof, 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 cof! वी टार। simplicity लथ लटो खार। लिए कर्त लोग बमिए है पर आपकर अपकर अपकर आपकर आइस्था अइस्था घब रहा है वे लोगों को मैं गोली मार दिया करता हूं तुम पार्टनर इसले छोड़ जैता हूं क्या बात है क्यों चिला रहे हो विश्वा ने अपने बिल्ला को बाड़ आला है क्या विश्वा ने बिल्ला को इस वक विश्वा कहा होगा वो ड्राइवरों के बस्ती है ना वहीं कहीं चुपा है पुलिस भी उसे तलाश कर रही है पुलिस सिर्फ उसे तलाश करती रह जाएगी पता भी नहीं लगा सकीगी क्योंकि बस्ती वाले उस पे जान चड़कते हैं कि प्याह पहिए्युद प्याहिर्छै, कोई जा प्याहिर्ग... कि प्याहिर्ग गुर्डै प्याहिदो बढ़ activity मुल्बिम विश्वा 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 नहीं विश्वा प्रताप कहिए जजासाईबा हाँ हाँ विश्वा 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 तुमने पहली नमेंबर की रात खुले आम बिल्ला नाम के एक आदमी पर तलवास से हमला करके उसका खून कर दिया तुम इस जुरूम को कुबल करते हो मैंने कोई गुना नहीं किया मेरा सवाल है कि तुमने कतल किया है या नहीं और मेरा जवाद यही है कि मैंने कोई गुना नहीं किया अगर तुमने कोई गुना नहीं किया है तो फिर पुलिस ते तुम्हें गुनागार क्यों किया पुलिस के हाथों गुनागार होने वाला हर इंसान गुनागार नहीं होता ज़साइबा भारत की पवित्य धर्ती से अंग्रेजों के कदम उखाणने वाले महादबा गंडी को भी कृफ्टार किया गया था क्या वो भी गुनेगार थे मिस्टर प्रोसेक्यूटर आप अपनी करवाई शुरू कर सकते हैं यूर अनर पहले गवा की हैसियत से मैं उस बस्ती में चाय की दुकान चलाने वाले विभाकर चोगले को यहां बुलाने की इजाज़त चाहूंगा इजाज़त है नमस्कार विभाकर चोगले जी इस मुझरिम को और से देखो और बतलाओ कि मक्तूल बिल्ला का कतल होते हुए तुमने अपनी आखों से देखा था वकील साहब एक गलास पानी मिलेगा मेरा गला सूख रहा है आपका क्या सूख रहा है गला सूख रहा है पानी प्लीज अब बतलाओ इस मुझरिम को मक्तूल बिल्ला का कतल करते हुए तुमने अपनी आखों से देखा था वकील साहब एक सोडा मिलेगा क्यों कि इस चोगले के गले से अब आज बाद नहीं निकल रही है सोडा प्लीज अब बतलाओ जब ये बिल्ला का खून कर रहा था उस मंजर को तुमने अपनी आखों से देखा था वकील साहब आप क्या बोल रहे हैं मुझे सुनाई नहीं देता मैं उचा सुनता हूँ जब ये बिल्ला का खून कर रहा था उस वक्त तुमने अपनी आखों से देखा था यही यही बोलने के लिए तुम्हें यहां पर आये थे आप जा सकते हैं जाए हैं हाँ इंस्पेक्टर साब क्या आपने मुझे विश्व परताब को कतल करते हूँ देखा जी कतल करते हूँ तो मैंने नहीं देखा लेकिन इसने बिल्ला का खून किया और इसकी इतला मुझे फोन पर मिली पून किसमें किया जी मुझे नहीं मालूम और आपका ये कहना है कि आप पूरी छान बीन के बाद इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि कातल मुल्जिम विश्वा है यह कहना चाते हैं आप येस यूर ओनर इस कतल से संबंदिस सारी रिपोर्ट्स कोर्ट में चमाकरा दी गई है तो ये कोई इसके खिलाफ गवाही दे ही नहीं सकता और उसे बाइद बरी कर दिया जाएगा ऐसी मनूस टाइप की बाते मूंसे मत निकालिए अगर वह कहत से बरी हो जाएगा तो हम लोग तो जिन्दगी की कहत से बरी हो जाएंगे जिस टाइप से उसने बिल्ला का कतल किय जाती है उसी तरह कुछलवा के रख दूँगा इस बिना दांत के कुटे को अगर वो रास्ता पार ही नहीं करेगा तो आप उसे कैसे कुछलवा देंगे वो तो जेल में है अपना वो हवल्दार जग्गा उसी जेल में डूटी पर है न हाँ ए विश्वा गेले क्यों आज 15 अगस का दिन है सब कैदियों में मिठाई तक्सीम की जा रही है यह तुम्हारे इस से की है है कर दो खलती कर दो हुल हर तुम्हार कर दो लु kull झाल झाल कर जया तोतज इस वाल हस्पादल यहां। ताल लगको, तो मेरे साता। यहां। तूकर। थे विश्वा नहीं। विश्व प्रताब के ये जलर साप। विश्व प्रताब। मगर मैने तुम्हाने बारे में सुना है कि तुमेवे एक नेक और अच्छे इंसान हो। गरीबों के दुठ डर्ध में गामाते हो। और बस्ती के तमाम गरीब तुम्हें फरिश्टा कहते हैं। कातिल हूँ ये सुना नहीं आपने। वही मेरी समझ में नहीं आ रहा है। मुझे शक है कि तुम्हें बिलावज़ ग्रफतार किया गया है। और जो अफसोस तक वाकिया आज पेश आया है वो उसकी ताज़ा मिसाल है। विश्व परताब अगर वाकिय तुम बेगुना हो तो सच्चाई क्या है मुझे बताओ। जो कुछ मुझे मुझे से मदद हो सकेगी मैं करूँगा। मेरी कहानी सुनकर आप मुझे इंसाफ दिला सकेंगे। बेशक मैं पूरी कोशिश करूँगा। तो फिर सुनिए। मैं ठककर ट्रांसपोर्ट कंपानी के मालिक सिकंदलल ठककर के वहाँ लॉडी ड्राइवर की नौकरी कर रहा था। आप महर्बानी करके मुझे जरा शेयर छोड़ दीजिए। कमाले मैं अब जा रहा हूं और आप मुझे डाउन जाने को कह रही है। ठीक है जरा आगे लेते लिए। में किसी बसी से टैक्सी पकड़ लोगे। आये। जरा गाड़ी ते चला ये ना बड़े महर्बानी होगी। आप कोई रॉंग नंबर की सवारी लगती है। जी, क्या मतलब? मतलब ये, कि ये पुलीस आपी की तलाश कर रही थी ना? जी हाँ, ने, ने, ऐसा कुछ नहीं। देखो, सिधी तलाश से बता दू, वरना सीधा पुलीस गाद में दे दूँगा। ने, ने, बताती हूँ, सच-सच बताती हूँ। मैं एक करोड़ पती की यहाँ, नौकरानी का काम करती हूँ। बबरे। कसम है चराख की, चंदा से चमकते हुए दिमाग की। तुम जरूर वहां से कुछ चुरा कर भाजी होगी। कैसे बाते करते हैं आप, मैं इस किसम की लड़की नहीं हूँ। अच्छा, तो किस किसम की लड़की हूँ। इस बात पर अपने दिमाग के चराख की जरा रोश्री टपकाएंगी। जी टपकाती हूँ। मेरा मालिक अच्छा आदमी नहीं था। उसने मुझे बे सहारा गरेब समझ कर मेरा हाथ थामने के कोशिश की। मेरे उसकी पिटाई करडाली। उसका सर फोड़ दिया। इसलिए वहाँ से भाग निकली। कि उसकी लोगों के सामने बढ़ना मिना हो। इसलिए उसने मुझे पर चोरी का इल्दाम लगा दिया। बस इसलिए पोलिस मेरा पीचा कर रही है। मेरे मादद कीजी। एक बे सहारा इजदार रड़की को बचा देजी। मैं मरकर भी आपका ऐसान नहीं भूलूँगी। मुझे सहारा देजी। चिराग। बाद के चिराग में रोशनी तो लगती है उस्ताद। फिर ले जाए इस छोरी को घर। बेर फिकर। परशाद जी आप परेशान क्यों होते हैं। आपकी बेटी को बची तो है नहीं जो खो जाएगी। खो नहीं गई अपने बाप का घर छोड़के भाग गई है वो। आपके इस निकम्मे और नाकारा बेटे के साथ हम जबरदस्ती उसकी शादी करना चाहते थे। इसलिए बाप को छोड़कर भाग गई है वो। अरे रेटी ये कौन से टाप की बात हुई। बेटी इनकी भाग गई है निकम्माद नाकारा मुझे कह रहे हैं। अबे दू चुप करता की नहीं। इशो परशादी। ठीके ठकर साब मैं बहुत परेशान हूँ आप इस वक्त मुझा अकेला छोड़ दी। अरे आप जिंदा क्यों करते मैहून आपके साथ। नो थैंक्यू ठकर साब अपनी परेशानी में खुद जेल लूँगा। लेकिन आप कृपा करके आज से बलके अभी से इस शादिया वाली बात को हमेशा के लिए भूल जाइए। भूल जाए। ऐसे कैसे भूल जाओ इश्वर बशादी। हमारे दोर तरीके एक हैं, जिंदगी का अंदाज एक है, बिजनस का स्टाइल एक है। कोई स्टाइल वाइल एक नहीं है। बलकि मुझे धोके में रखकर आप मेरे नाम पर गलत कारोबार करते रहे। मेरी कंपनी के माल में अपना स्मगली का बाल ले जाते रहे। मैं बेखकर रहा। एश्वर बशादी। इस दुनिया में जर्म करना गुना है, मगर जर्म से बेखकर रहना उससे भी बड़ा गुना है। अगर मेरा माल आपके नाम से स्मगल होता रहा और आप बेखबर रहे तो इसमें आपकी बतक्समती है मेरी नहीं और कम असकम इस जनम में तो इस बतक्समती के दल्दल से निकलने के लिए आपके बास कोई रास्ता नहीं है मैं दुनिया को पता दूगा कि आप मेरे साथ परेप करते हैं एक मिनिट एक मिनिट इश्वर परशाद जी अगर आपने जलबाजी में मेरे कारोबार का रास फाश किया मैं आपकी जिंदगी पाश पाश करके रख दूगा इश्वर परशाद जी आप शरीफ आदमी है और ठ अद्वांश उसकी फूजा करते हैं इसलिए ठकर की बात को भगवान का परशाद समझ कर मान जाए उसर ठकराई हमत इसी में आपका भला है कि याद रखना मेरी बात को अरे गुरु अरी कॉर्ण डूर्फ ऑन चलता है यह फूल में तुमारे लिए ख़ता हूं है लक्ष भांकर उब्लाकर आप है वाया है होँ दो जी अरो बटे में ह्मि एख रोगाई है कैंड़ जिक कम मततक्र धुरुत cambio सबऋ घर मं पर पर हुकम चलाने वारी इस दुनिया में मेरी गलती पर जाटने का हक रखने वारी एक और सिर्फ एक हगती है यह मेरी बेहन लक्षमी यह लटा हा तभी खुश्टू आ रही है अरे नहीं नहीं यह चमपा चमली के फूलों की लेता नहीं है सिर्फ नाम की लेता है आज से किला बात चीट कर मैं जड़ा अफिस होकर आता हूं आप जाईए मैं इसे बहुत सारे बाते गभी कर शाला नहीं हाँ चला लक्षमी अरे आजो इसे अपने घर थमचो गबरा मत तुप जुफ इस पार करता है कितनी मरता का धूका मत कर मूह में दागा है पुन्य कॉल यह दागा पिता जी पिता जी आज मैं पुन्य का काम करने जारा हूं महारा माली माली की बैंट में बच्छाडगे दिये हैं, भू हो चुजणा रूदके भासन लेकर कब आइस था पूंग हों, कुछ्छान लेकर आथा हूँ, अब यह पेवों को चर्वाने वाले जेकर अब बाप तु बाप कबड़ रहा हैं, अबे खचर, बारा महीने मंदिर के चकर काटने के बजा है, अगर खाली दो महीने तो अपनी बीवी के चकर काटेगा ना, तो खुद बो खुद हस्तावा मुना घर में चलाएगा आपका मतलब है कि अपनी बीवी को खंबे के साथ बांद कर सुबह शाम उसके चारो तरफ कोलू के बैल की तरह मैं चकर काता रूँगा तो मैं बाप बन जाओ और आप दादा बन जाएगा अब हाती के शरीर में गधे की अकल लगने वाले जानवर तु समझता क्यों नहीं है अपनी बीवी के साथ रहा कर हां ठैर मैं बुला दाऊं तिल बीवी को उसका नाम क्या है कोई अपनी बीवी का नाम थोड़ी लेता है कितना थुखता है माला बेटी आपने मुझी बुलाया रही मैं नहीं इस गठे नहीं बुला इसको साथ लेजा इसको तो अकल नहीं मकर तुझे तो है तो जिल जा रहें पिताजी आप याओना चाम जा यृश्य ताइप के लोग देखे, मगर आपके जैसा टाइप नहीं देखा रॉंग नमर कर मैं शेरा मैंने अपने प्लान के मुदाविक सारा काम करवा दिया है बस सिर्फ तुम्हारा इंतदार है मैं आ रहा हूँ इस तरह मुझे घुर-घुर के क्यों देखे जा रही हूँ मैं इंसा नहीं लगती हूँ क्या अरे, हट क्यों रही हो क्या, क्या होगी है तुम लोगों को नहीं, गलत में समझना क्या है, दरसल हम लोगों में शर्ट लगी है मैंने इन लोगों से कहा तो मेरे भईया से वह प्यार करती हो उसलिए वे तुमें घर ले आए मगर यह लोग कहती है कि नहीं नहीं तुम उन्हें कहीकी रस्ते में भटकती हुं मिल गयी होंगी और उन्हें तुमष ना दया कर तरश घाकर तुमें घर ले आए अब तुम ही बताओ ना, सच क्या है? हाँ, मैं तो रास थेर जला था अपनी असलेत मत बताना, परना इन लोगों को शक हो जाएगा और बात लोगों तक पहल कर, फुलिस तक पहुंच जाएगी संभाले मामना अप, मैं अपनी अमों से क्या कहो लक्षमी, मुझे शरम आती है दरहसल जो तुम समझ रही हो न, वो यह सच है वह मारा, सुना तुम लोगने, अब तो मानती हो, अरे मैं तो पहले ही समझ गई थी यह चांद सा चुकड़ा आकाश से उतर कर, मेरी भावी बनकर मेरे घर को चमकाने आया है हार गी ने तुम लोग, चलो चलो यह बात जाकर बस्तीवें सब को बताते हैं अरे लेक्षी, सब को मत बताना हो अरे बाबरी, गई काम से क्या लेए जगन नमस्ते, मालिक मैं ज्यादा बकवात सुने कादी नहीं हूँ तो जा इसी बद नोगली चोड़के चाल ज़ाओ यह धककसेट जिस तरह आपके मरने पर आपके चीता को अगनी देने के लिए आपके बेटे का होना ज़रूरी है उसी तरह जगन के लिए बेटी का करना उससे ज्यादा ज़रूरी है विश्वा विश्वा नहीं मिस्टर विश्व प्रताब कहो आएंदा गलती नहीं करना चुझे और एक बाद सुन लिजे इसे तीन दिन की छुटी देनी होगी तीन महने का एडवांस देना होगा वरना ये लौरी तो क्या इन में से एक भी लौरी एक इंच आगे नहीं जाए ठीक तो कह रहा है शाबाश विश्वा बहुत खूब मैं हमें दर असल तुम लोगों को का इंतिहान ले रहा था वो लोगों ने मशूर का रखा है ना के गरीबों को सिर्व दौलत से प्यार होता है अवलाद बेटी रस्म और रिवास सब को ठोकर में मारते हैं मर्मान गया आज ये ठककर गरीबों की दिल के अमीरी को मान गया है क्यों बाटनर और इसलिए जगन को सब कुछ मिलेगा तीन दिन की चुट्टी भी मिलेगी और तीन मीने का अडवास भी मिलेगा शादी के लिए अब तो खुशो मिस्टर विश्वा परताप ठीक है इस गाड़ी का सम आजादी से ऐसे घूमते रहते जैसे गुल पर मक्हियां पिकनिक मनाती है मैं नहीं जाने वाला मैं कुछ चक्र फिट करके वहां से फूट लूँगा अबे ओ बुझे वह चिराग जल्दिया गुट मॉर्निंग गुरु तुम कहें रही है वह चिराग का बच्चा का है उस पिचारी को बहुत जोर का दर्द हो रहा है गुरु अरे जूट बोलता है साला नाम चिराग है लेकिन उसके अंदर से 400 बिसी के अंधेरा निकलता रह इसलिए इस ट्रिप में अपने साथ लपिछलो गुरु तुम्हें और अपने साथ हागरु क्लीनर बनके चलूंगी दिमाग खराब हो गया तुम्हारा ने यह ने यह नहीं हो सकता अप चिराग गुरु गुरु अगर तुम मुझे यह चोड़कर चले गई और कई हो पैसे या हैंडल को माना पड़ेगा ओ अपनी गाड़ी को स्टाइटिंग प्रावलेम नहीं है सुइच मारते ही चालू हो जाती है थ्यानी मादमां चड़ जा राइट राइट चलो गुरु बच गया यह चिराग भुजने से बच गया प्राशत मारि खृचली है इस खन्यो ग़ु कर वधिंग खज़ है ते अट फोड़ी है अष्यक्ति at the चन्हें जारीवरी गड़े बस्टाईग अश़एगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगगग एई चलो नीचे उत्रो नीचे में क्यों उत्रो अरे तुम्हारी सूरात देखने के बाद लोग गंदी-गंदी हरकते करते और एक्सिडेंट कर बढ़ते हैं इसमें मेरा क्या कुसूर है आहा कुसूर तो मेरा है अगर एक्सिडेंटों का यही हाल रहना तो चंबल गाट कि यह लो पैसे और कोई बस पकड़ लो चलो उत्रो पीच रास्ते में तोड़े से पैसे देकर एका के लिए लड़की को उतार रहे हो कोई बात नहीं भगवान तुमको भी अगले जन में लड़की बनाएगा और तुमको भी कोई ऐसे ही छोड़कर जाएगा तब पता चर कि अग झाएगा比較 जाएगागे पीच है झाएगा तुमको कि यह झाएगा लड़की अकेली तू भी अकेला मैं भी अलबेली तू भी अलबेला तेरो मुझे हाथ चाहिए तेरो मुझे साथ चाहिए साथ दिन रात चाहिए नहीं तो मैं मर जाओंगी लड़का अकेला तू भी अकेली लड़का अकेला तू भी अकेली मैं भी अलबेला तू भी अलबेली तेरा दीदार चाहिए तेरा मुझे प्यार चाहिए अने को बार चाहिए नहीं तो मैं मर जाओंगा हां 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 हो एगा जाओ जाया अ कि अधिद के शची आखे तरी गए काट गए दिल को जात जात है था कि आखे दिल में पर चाहिए था ते रहे चाहिए में दिल को दिल मेरा पंचर हो गया, ये कैसा चक्चर हो गया हर दिल मेरा तोड़ चला कहा मुझे छोड़ चला मोड़ चला मुखड़ा में जंगल में ठोगे, में और तीली होके तेरा मुझे हात चाहि तेरा मुझे साथ चाहि साथ दिन रात चाहि मैं तो मैं मर जाओंगे लड़का अकेला, तु भी अकेली लड़का अकेला, तु भी अकेली हुआ हुआ! गारी जब चलाया करूँ मुझे भी सिखाया करूँ मैं भी जरा पकड़ूग स्टीरिंग मेरे जोस्तमी उस्ताद तमी सब कुछ रगते बात दुए गारी जब चलाता हूँ मैं हॉर्ण तो बचाता हूँ मैं ब्रेक ना लगाये जाये मुझसे अफ्थार मेरी है तुफानी तुझको मुश्किल होगी रानी तेरा दीदार चाहिए तेरा मुझे त्यार चाहिए अनेको बार चाहिए नहीं तो मैं मर जाओंगा लर्क अकेली तू भी अकेला लर्क अकेली तू भी अकेला मैं भी अलबेली तू भी अलबेला तू भी अलबेली तू भी अलबेली तेरा दीदार चाहिए तेरा मुझे त्यार चाहिए नेको बार चाहिए नहीं तू भी अलबेली नहीं तो मैं मर जाओंगा यह क्या गुरू कोई हम पर गोली चला रहा है यह गोली के आवाज ले चाहर पंचर हो गया है क्या चाहर पंचर हो गया और वो भी इस जंगल में आओ पंचर के चलादेकर होता है यह फर्स्ट डाइम है वणनो मेरी गड़ी का टायर कभी पंचर नहीं हुआ मेरे बैठने से टायर पंचर हो गया क्या ए बगबग बंद करो देखो पंचर कि दर हुआ है उत्रो जाओ जाकर जैग लेकर आओ जैग वो कौन है अरे जिससे लॉरी उटपी है कितना बड़ा होता है इतना असा जैग इतनी बड़ी लावी को केसे उटा सकता है रहे देखो मुजूल की हुज्जद मत करो जाओ केविन से जैग लेकर आओ ठीक है गुरू जैग जैसी कोई चीज मुझे दिखाई नहीं दे रही है तुमको जो साथी बनाएगा उसको जिन्देगी में कुछ नहीं दिखाई देगा बड़ी स्टाइल मलके कह रही थी मैं क्लियर बंके चलूंगी और घर से निकलते वक्तिया भी नहीं देखा कि जैग ह है कि नहीं है गुरू गुरू उधर से लारी आ रही है रोको आ रोको चौप चौप प्लीज चौप अरे शिरासाब अच्छा हुआ आप मिल गया है अपना सारा जैग देना टार पंक्चर हो गया है मैं देखता हूँ जाब बैट गरी में साले क्या है कि आज मैं अपने जै चार फलों के लिए इतना क्यों मर रहा है खाने देना भाईया खाने रहे कच्छे है मुझ में खुछ नियो जागी लाइद रहा तो तो भाईया कहने के भी लाइक नहीं है तेले कंचूस मकिचू अरे शेरासाब ऐसे शोर मचारो जैसे फल ने कोई सोने की हीट है नहीं दे तुम्हें पल चाहिए क्या सिर्फ इतना बोलो अरे मगर है कहां यह रहा यह तु कहां से निकाली जब वो तुमसे बात कर रहा था तो मैंने चिपके से खमार दिया लो खालो मुझा नहीं चाहिए गुरू यह गुदा तो मीटा होना चाहिए बकर यह ताजित से है गुरू यह देखो यह कोई और चीज़ है यह तो अफिन है अरे पापले मा इसका मतलब यह लोग फ़लो में अफिन स्मगल करते हैं तुम्हें ही ठेरो मैं पुलिस को बुला कर लाता है यहां ठेरो नहीं यहां के लिए नहीं रह सकते में भी तुम्हारे साथ चलूगी हो हो ओख आओ यह अले मेला बेपा बाप दाटाट आ अले तेला माध सितना कंबा होग यह अ आ रज्व्यू बाभू बाभू व्या मैं तर्फ ट्रेड़्ड कलनुगा बेटे अ पैटे बाभू बाभू पैले पर ट्रेली ए गोला बंजाना आजया मैं भ़ी और तबन जाओगा बेटे। तब में ले गुले, तख तूख। मेरा बाप नहीं मरा, लेकिन मैं जरूर मर जाओओगा। मुझसे बच्चे पैदा नहीं होते ना। इसलिए मैं अपने बाप के मुझसे रोज गालिये सुनताू। थोड़े काता हूं जूते खायता हूं भाई साफ आपका आपका छेहर है मुझे जेहर तो आफ रहा है एक आपका भावट को सब देसे को मुझे लगता है तेरी भी बच्चा जन्में के लायक नहीं है बागा दोस्त ऐखर तुसा आइडिया का साथ दे मैं गैरंटी के साथ कह सकता हूँ को तुझको बच्चा जरूर पेडा होगा अब क्या करता आइडिया जल्दी बताओ आरे वो धाबे वाली चंदा को जानते हो ना वैस उसके पास पहुच जाओ और वहां जाकर क्या करो अगर तू मेरा कहना मान ले तो छे महीने के अंदर अंदर तेरे दरवज्जे पर लॉरी खड़ी होगी वो कैसे अरे वो ऐसे कि सिकंदर लाल ठककर जो पांच सो लारियों का मालक है उसका एक बेवकू बेटा माघट उसको मैं अपने साथ लेकर आया हूँ क्यों उसे एक बेटे की जरुवत है तो मैं क्या करूँ मैं उसको तेरे कमरे में भिजवा देता हूँ हराम खोर बेइमान दल्लाल की अवलाद तुझे जीते जी कीड़े पड़े तुने मुझे समझ क्या रखा है मेरी बात है अरे मुझे कुछ नहीं सुनना एक तो वैसे ही महने से पैर भारी है मैं गर्द से हूँ उपर से गंदी गंदी बाते करता है अरे गंदी आरे चोग साला तुझ में शादी करने की हिम्मत नहीं है तो किसी जानवर को लाके मेरे दर्वाजा पर खाड़ा कर दिया अरे सुन तो सही तिमाख के कार्बोरेटर पर जोर दे बुद्धी का इंजिन जो फेल हो गया वो इससाट हो जाएगा यह जो माखन है ना माखन इसकी शादी को पांच साल हो गया अभी तक गर्भवती नहीं हुआ मेरा मतलब इसकी बीवी गर्भवती नहीं हुई मैं उसके लिए घोडा सुलाओ दारू लेकर आया हूँ क्या सुलाओ घोडा सुलाओ अंदर आने से पहले मैं उसको इतनी पिला दूँगा कि कमरे में घुसते ही वो मरे हुए बैल की तरह ओंद आगीर पड़ेगा अरे मानगी अरे बड़ी मुश्किल से राजी किया है मालू मैं अरे यह रही एक ही सांस में अपने पेट की टांकी में उडेल लो पीजा थेर बचे काए मेरे बच्चे को पैदा करने वाली काए अरे इस माकन की तंदा अरे तू काए रहे आजा मेरी तंदा मेरी दुनिया में बहुत मंधेरा हो गया है अच्चो का बल्ब जलाके कुझाला कर दे रहे है मेरी तंदा मेरी तंदा इसे कहते हैं फुल स्टॉप अब चांदनी और चिराख का होगा मिला जल्दी कर वरना आइडिया न हो जाए फिर गुरू सोएंगे कहा हम लोग हम लोग अब मेरा मतलब है कहां सोएंगे तुम केविन में सोगी और मैं उदर चलो अबरे खाती पीती है अरे बापरे नाम लेते हैं आगया गुरू जा है हाती चिंगाड रहा है तो चिंगाड ने देना तेरे गले में क्यों तकलीफ हो रही है सुंड में उठाकर कहीं पटक दिया तो गुरू अरे हाती सियाना जानवर है कोई फाल्तू चीज़े नहीं उठादा जल सोजा गुरू गुरू मुझे बहुत डर लग रहा है मित मरे पास आकर सोजाओ क्या मुसीबद है जा जाकर उपर करिश में सोजा क्या गुरू रंबल मुझे पूरी पड़ जाएगी अगर पूरी नहीं पड़ेगी तो सुकर कर्स हो जाए जाते हैं बाबा कि इतना भड़कते क्यों हो खुझ मेट गुरुफ क्या मुसीबद है आप क्या हुआ तो धाड़े मानने देना तेरे पेट में क्यों तकलीफ हो रही है घृट चानThat Man तुम्हारी बगल में बगल में मेरा मतलब है कौन से जगा यह ज़ादा बगवास मत कर इधर सोजा तुम कितने अच्छे हो ना गुरू बहुत धंड लग रही है जड़ा अपनी चादर में आनी तो ना लगता है थोड़ी देर के बाद कहेगी कि मैं आपको चीपकर सोजा हूँ आपको कैसे मालम हुआ अबे जब माद भी होटल का कमरा नहीं देखने रही के डूड़ डिस सब लगा हुआ है फिर भी घुसी जा रही है आखे मुँ बंद करके सोजा अरे माँ ये बगवान बहुत ठनल गई ओओ ओओ ये ये ले चादर आखे लिए उटकर सोजा जा थैंके गुरू इसकी क्या सुरू रहती है कमरगे तक्लिय उटने रही है बश्यूरू बढ़ू अरे बाफ दस में के लिए चुपो जा कुरूण कुरूण के लिए चुपोजा कुरूण बशायो बचा हो जो चाहिए कुरूण भावावाव जो भावरूण सुरूण दूम्से चुपोटृ readily लुब मुशब शुब अनो खे लुब है प्लिगा हर दो see चेस से दपिले भाही ले उऍको ढ सम फड़ारे ले अबसकता बाला कर घज़ है पर अबस्क अबस्को अबस्क झाली लेकी किस दो किस दो फड़ारे ले दो बेडे लेके कि मेंको ये अबस्कोफ। यही है वो जाफिम के स्मग्लिंग करते है बहुत दिनों से पूलिस को तुम लोगों की तलाश थी तिरा बताता हूं थैंक्यू फॉर यॉर काइंड इंफरमेशन में सुमिश्वा थैंक्यू लेजा इसे लेकिन मैंने क्या क्या रही है मैं तो बहुत धक गई हूं और भूग भी बहुत लग रही है, कुछ खाने को दो है अछा सो अके लिया गुंडू штव मैंने की और ठक तुम गई हो और भूख भी तुनेगग रही है हाथो तुम लड़ रही थि और में लेक ऱख रही थी देखने में वेत्था किल लगती है है किलते से फटावार कुछ थो मुझे बहुत लगई है देखवाई यहां तो कुछ नहीं है बचा तो स्रिफ मैं हूँ मुझे खालो तुम्ही खालो जाइका बुरा नहीं है चले चल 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 सीदे चल पिटान कंपणी को जिए परी को चुछ चोर आदमी है यह कौन सा टाइप है हजार बार मैं किस लाल फोन को हाथ मत लगाया कर मार खागा के गाल लाल हो गए मगर तुझे आकल नहीं आती है क्यों इसकी वज़ा क्या है इस लाल फोन मेंसे क्या लाल रंग की आवाज आती है प्रांग नंबर अशेरा बोल रहा हूं गोपी नगर के पॉलिस टेशन से माल के साथ साथ तैमी पकड़ा जाए जमानत का बंदवस्का रहा हूँ अच्छा अच्छा मैं इसका निजाम कर भूगा है प्राजन एक काम कर का लेकर गोपी नगर जा वहां पॉलिस टेशन में शेरा पकड़ा गया है उसको जमानत में छुड़ा के लाम अगर एबात का ख्याल रहे किसी को पता नहीं चलना चीके शेरा पकड़ा गया ओकड़ रुलो भाई मेरा काम हो गया अच्छा तो गुरु म चलता हो फुदा फ्राफ़ी नहता है नहता है नहता है नहता है आँ आघए भुरु आंजाओ हुआ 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 आगा हुआ हुआ है हुआ ही याँ हरा है आज कुछ भी हो जाए पूछे कुछना पूछना वै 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 दुरु दुरु आजाओ सनम संग संग ठूप जाओ सनम एक टूबे सजा है दुरु दूबे मजा है चैन आये दिल को तूपो चाहे जिदना वै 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 Ha çaldırı, görmey, çaldırı! एक तो अंदर की गर्मी, एक तो बाहर की गर्मी, हारा अंगारा लगे एक तो अंदर की गर्मी, एक तो बाहर की गर्मी, ठारा अंगारा लगे एक तो अंदर की गर्मी, एक तो बाहर की गर्मी, हारा अंगारा लगे एक तो अंदर की गर्मी, एक तो बाहर की गर्मी, हारा अंगारा लगे जून तगानगा, जून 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 गुरु गुरु आजो गुरु प्यार में है जून जून मुल गई पाहो से भाहे मिल गई सासों से सासे खुश्बू सी उड़ने लगी जाहा से आना मुश्किल सिंदी की अपनी एदी उस राहम उड़ने लगी मिल गई बाहों से बाहे मिल गई सासों से सासे खुश्बू सी उड़ने लगी जहते आना मुश्किल जिन्था किया में दिल उस राहों बुरने लगे जूम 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 तगनागा जूम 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 गुर गुरू आ चोगुरू प्यार में है तुचँ गुरू मैं लुट गई बरबाद हो गई मेरे जीवन की नईया में खड़ा हो गया अरे सब कुछ लुट जाने के बाद रोने चिलाने से क्या पाइडा जो भई क्या हुआ अरे वो हुआ जो आज तक इस महले में कभी नहीं हुआ इसको एक खैल छबीले नौजवान से प्यार हो गया इसका जिया बेकरार हो गया बेकरारी में लिमिट तोड़ दी और मामला सरत के पार हो गया और इसी कारण इसको तीन या चार महने का गर्भ हो गया मैं जब इसको पूछता हूँ कि आरे कौन है वो तो बजाए सीधा जवाब देने के उल्टी उल्टिया करती जा रही है अरे चंदा बता दे वो कौन है वो बादूर इंसान मैं हूँ जी आप छी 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 ऐसा काम कभी कर नहीं सकते जो नहीं कर सकता तो आप सब लोग कह करने के लिए इसकी मदद करने के लिए किसी और का इज़ाम अपने सर ले रहे हैं यह आपका बड़पन है यह बड़ा पर नहीं है थू बलके छोटा पर ले इसके पेज में पनने वाले चोड़े से बच्चे का बाप मैं हूँ आरे रे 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 कमाल यह बेचारे खुले अरो इस छाचुंदर के जरत जलने वाले चिराक को बीच पेक क्यों डालती है जिदा मेरी आंग ते आंख मिला कर दिल से दिल मिला कर मुझे पूछ ने तैयार हूँ ने चिंता मत कर माखऴें जोपरिमें राजकुमारी बना करसे जोबारी बना कर मांकर cmत कर अरे लक्षमी, ये क्या? आज इतनी सारी तरकारी किसके लिए काट रही हो? आज मेरे भहिया आ रहे है और उन्हें ये तरकारी बहुत पसंद है अच्छा, मतलब तुझे अपने भहिया से इतना प्यार है कि उनकी हर पसंद और ना पसंद का दुझे पता रहता है बिल्कुल, मेरे भहिया जो हैं, वो मुझे मेरी जान से भी ज्यादा प्यारे हैं, मालूम? अच्छा, तो एक बात बताओ, जब हमारी शादी हो जाएगी, और हम ये बस्ती छोड़ के चले जाएगे, तब उनका क्या होगा? क्या होगा, हम जहां जाएगे भहिया को साथ लेकी जाएगे, उनके बगेर तो मैं कहीं नहीं जाओंगी और फर्स करो, अगर तुम्हारे भहिया तुम्हारे साथ आने के लिए राजी नहीं होए तो? तो मैं तुम्हारे साथ शादी का इरादा ही दिल से निकाल दूँगी क्या? गुरु, तुमसे तुम्हारी बेहन के स्पीज बहुत जादा है अरे बेटा विश्व परताब, अगर मेरा बेटा आरून मुझे पहले बता देता तो मैं तुम्हारे घर सरकेबल आता इससे बड़ी मेरी खुशन से भी और क्या हो सकती है कि तुम्हारी बेहन लक्षमी मेरे घर में बहु बन कर आ रही है तो मैं लगन का शुब मोरद निकल भाँ अरे बेटा शुब काम में देर कैसी, कली मिलो पंडिक से मैं पूछता हूँ शेरा, तुझे विश्वात जगडा मोलेनी की दरूवत क्या थी अरे यार वे अपने गाड़ी में खुश्वात चिडिया बेठा के ले जा रहा था चिडिया? कौन थी चिडिया? अरे चिडिया का मतला बे खुश्वात लड़की काँ है? अरे वो लड़की ले जा रहा थो दूसको क्या करना है? पीचा के लेकिया क्या दून होती है आईए आईए श्वात जी परमाइए शक्कर साब यह मैं अपनी बेटी की तस्वीरे लाया हूँ यह दर आपने ड्राइवरों और क्लीनरों को दिखा ही है और उन्हें कहिए कि वो आते जाते रास्ते गाव शेरों में उसे तलाश करते रहें और नजर आते ही मुझे खबर कर दें इतने लंबे चकर वो पढ़ने किया जरुए थे इसको सीधे से अख़वा देते हैं एक दिन पूरी देश में खबर फैल जाएगी अब तक जितनी बदनामी हो चुकी है जितनी चोटे खा चुका हूं उतनी मेरे लिए काफी है अब अगर लोगों को पता चला कि मेरी बेटी घर छोड़के चली गई है तो मैं समाज में सर उठा कर चलने के काबिल नहीं रहूँगा शेरा एई देख ये लड़की अरे ठक जही है वो चुडिया शेरा मेरी बेटी के लिए गलत शब निकाला तो मुझसे बुरा कोई नहीं हो क्या वाकास करता है उनकी बेटी इनकी बेटी सेटी में माप चाता हूं लेकिन पार्णना इसी लड़की को मैंने विश्वा के साथ देखा है यह कि शिख को अब तक विश्वा कहा चुका वका है सब तक विश्वा घर आ चुका है पहले ये बताओ, ये लड़की यहां कैसे और क्यों आई? क्यों? अब होते कौन है पुछने वाले? लटा मेरी बेटी है इसलिए. और वो मेरी होने वाली बीवी है, इसलिए. आगे तुम कुछ समझ गए होगा कि मेरी होने वाली बहु है, इसलिए. ये सब जूट है, बक्वास है, लटा एक गरीब लड़की है, दौलत बालों के जुलम और रताचार से तंग आकर अपनी इज़त बचाकर भागाई और मैंने उसे सारा दिया है, शनप! बात बनाने की कोशिच कर रहा है, क्या तुझे पता नहीं सा लटा मेरी बेची है? हर रोज हमारा माल ठकर साब के ट्रक में ले जाता है, और फिर भी तुझे पता नहीं मैं कौन हूँ! अल्लाता किसकी बेची है? अरे साब जानता है, ये बहुत बदमाश किसम का करेक्टर है, इसना बहुत गहरी चाल चली है! लटा को अपने प्यार के चक्कर में फास कर, आपकी जायदा दौलब करने के खौब देख रहा है, कमीना! ठकर साब! बेच्वा, मैं तुमसे आखरी बार कह रहा हूँ, कि अगर तुम्हारे मन में खोट नहीं है, एक अमीर बाप की बेटी का हाथ दौलत के लालच में नहीं थामाए, तो तुम इज़त के साथ लटा को अभी और इसी वक्त हमारे साथ रवाना कर दोगे! सुना तुमने ये लोग क्या कह रहे है, अखिर अब तो बता दो सच क्या है? सच तो यही कि मैं करेब नहीं हूँ, एक अमीर बाप की एक लोदी बेटी हूँ, मगर वो दौलत, उनके महल, उनके एशवाराम, उन सबको अपने मर्से से ठोकर मार कर आई हूँ. तो फिर तुम मुझसे जूट क्यों बोली? अगर मैं सच बता देते, तो तुम मुझे उसी नर्क में दुबर भेश देते, जहां से मैं, जहां से मैं बड़े मुश्किल से जान बचा कर आई हूँ. अब मैं उन्हों को क्या चबाद दूँ, मुझे जूटे इल्जम लगाए गए हैं, उनको गलत कैसे साबित करूँ? ये खीर आता है, तुम मुझसे शादे कर लो. अगर तुम मुझे वहां वापस बेजोगे, तो जानते हो क्या होगा? मुझे एक नीच और जलील आत्मी की बहु बनना पड़ेगा. और एक स्मगलर के पत्नी बनकर अपनी मांग में पाप का सिंदुर लगाना पड़ेगा. ऐसी जिंदेगी मेरे लिए मौत से भी बत्तर है. मैं अभी उन लोगों से कहती हूँ कि मैं अपनी दावलत और जैदा छोने के लिए तयार हूँ. क्या तुम मुझे सहारा देख, मुझे शादे करोगे? एक शरीफ लड़की मजबूरी और बैबसी में तुमसे पूच रही. क्या मुझे बर्बादिया और तबाई से बचाने के लिए तुम्हें मर्दांगी नहीं? पिता जी, ये किस टाइप का आदमी है? लड़की लाने गया था, लखड़ी लेक्या रहा हूँ. लटा आप लोगों के साथ नहीं जाएगी. क्या का? नहीं जाएगी? लगता है ये अंदर जाकर लटा को डरा धमका कराया है. इसलिए बाहर आकर हमें भी आखे दिका रहा है. नहीं पिता जी, ये जो कुछ कह रहे हैं, बिल्कुल सच कह रहे हैं. ये मेरी दिल के आवास है. मैं खुद उस नर्फ में वापस नहीं जाना चाहती. लटा बेटी, ये तुम क्या कह लिए? अपने बाप के घर को उसके अर्मानों को यह इजद दे रही हो. और आप बाप होने के नाते अपनी बेटी के अर्मानों का और उसके जिंदगी का कौन सा कहल रख रहे हैं? इस तरह बापको फर्द निबाया जाता है? बोलिए, सर्क्यों जुखा लिया. ठकर साफ, अगर आप मुझे अपनी बहु बनाकर मेरी जैदाध हत्यानी के आशा रखते हैं, तो महरबानी करके मेरे पिताजी से ले लिजी. मगर मुझे अपनी बहु बनाने के कोश्मत किज अब जिस रास्ते से आप लोग या आये थे, उसी रास्ते से शराफत से वापस लोट जाईए. बहुत अच्छी बढ़ाई है तुमने इसको. मगर हम इसी पट्टी पढ़ाने वालों को उनी की पट्टियों में लपेट कर अस्पताल भीजवा दिया करते हैं, बच्चे. हम जाने वालों में से नहीं है, इसलिए जिद मत कर इसको सीरे से हमारे साथ बेज़ देए. अगर किसी माई के लाल में हिम्मत है, थोड़ी सी मर्दानगी है किसी में, तो इस लाठी की बनी हुई सीमा को पार करके आए, और खुशी से लाता को ले जाएं, अबदार जी, इसन आपकी बेटी को हिफाज़त के साथ घर किस तरह वापिस लाना है, वो तरीका मैं अच्छी तरह जानता हूँ, ऐसे गंदेलों को मूलक कर, हम अपनी जबान और अपने शब्दों का अपमान करना नहीं चाहते, चलिए, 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 विश्वा से टकर करना तुम लोगों के बस की बात नहीं है, वो आग है और तुम लोगों सुके तिंगे की तरह जला कर खाक कर देगा, अरे शेरा भी कुछ कम नहीं है, उस आपको बुजा के उसका नम निशान मिटानूगा, पजूल जिद मत करो यार, सुनो, तु इश्वा के बच्चे को म कुर्ण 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 खर पूख कि बागर सकत हो, जाट ओकूा के लड़ है पूळ जाल के सोटा के लाने लड़ करे लाह से सम्साफ करे लाह सोजर ौाू slow वहा है यक्ष्पी मैं हूँ तुम यह क्यों है हो तुम्हारे भाईया घर पर नहीं है घर पर नहीं है तो यही तो सोच कर आया था कहीं तुम अकेले में तर तो नहीं रही हो मुझे कोई दरवन नहीं लगता तुम जाओ जाता हूँ यह क्या तुम तो और नहीं सीका रहे हो अरे अब तो तुम्हारे भाईया भी हमारे शादी को मान गए है मान गए है तो सोचा था एक छोटा सा बोसा मिल जाए तो क्यों बोलाया मुझे मुझे नीन नहीं आ रही थी गुरू तो मैं क्या करूँ चोई ना घर जाने कि क्या सुर्ट है वो क्या है वो जो तोता मैंना की कहानी की किताब है जुकिल ओक पड़ि रही है इसलिए माम क्या हुआ पेर मैं खोटा चल्फ़ गया लिखाऊ माम अभान कि सब्सक्राइब तोब किसी त्मोने ठीज है त्मोने, ठीज है डरता उस फैर में हो रहा है और काटा इस में देखो लगा इस पैर में है मगर सेफटी के लिए ये भी देखो, यह सब्तिकी बच्ची यह बहिया, किस्वा बहिया यह कुल, यह कुल कैसा हा? बो, मौलोग लगिस्वी को उठाके लेगे, बहिया कौन बोलो कौन? यह करके आत्मी अरोन यह कुछ है, किसी उठादा यह? यह तो विश्वा की बहिर है अरे मैं तू वहाँ पख़ए पख़ए उसको ली तो हम लोग परमाद होजेंगे हुआ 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 कि अग ऩैंने क्वीर नाफ बमान भौब येमφ EPA ना अप्रूव अप्रूट में तेmpfen अज नाइ में में करे तो प्रह्ल, इस要 उना, थ Ass deuई, ए इट थी प्रूप acá णसी, आये नाइ त ginger sंह कर दोर चार आपर कर दोर प्लूर है फ कर दोरह जह दुछ थार उग उर उड़ कर दोरघह तोर है फड़ कर दोर नप चार थार उड़ है पिर पिर क्या हुआ तुम ने तल्वार तो दूसरा बार किया अब बिल्ला को माड़ा है ना बोलो विश्व परताब यहीं हुआता ना वा जलार साब वा आपकी अकल की दाथ देनी होगी मैं तो समझता था मेरी कहानी सुनने के बाद आपको मुझसे हमदर्दी हो जाए कि इतने अन्नाय और इतने पाप के बाद कानून ने ठककर को क्यों घृतान ने किया है मगर अफसूस खोगले तरिकों से मुझे बेगुना साबित करने की कोशिश मत किजिए जिलार साब अगर हो सके तो उस सिकंडल अल्ठकर और उस कुत्ते शेरा को मेरी बादू वाली कोठी में रख दीजिए फिर मैं आपको बताऊंगा कि बाकी कहानी क्या थी और अकली कहानी क्या होगी कहां जा रही हो बेटी कोट जा रही है तुम नहीं जा सकती बेटी समाज में तुम्हारे बाप की इज़त है नाम है और अगर लोगों को पता चला कि तुम उस कातिल विश्वा को जानती हो उसके घर रहे चुकी हो तो बरसों की बनाई हुवी इज़त, नाम, सब बदनामी की आग में जलकर खाक हो जाएगा बेटी मैं इसे जुटे नाम अव रिज़त की बिलकुल परवा नहीं करती जो किसी घरीब इंसान के लिए मोत का भंदा बन जाए मैं जाओंगी जरूर जाओंगी ठीक है अगर जाना ही है तो जाने से पहले एक काम करो मुझे जहर लाके दो लोगों के ताने सुनकर मरने से बेतर है कि मैं अपनी बेटी का दिया हुआ जहर खाके मर जाओं समझी कारवाई शुरू की जाए मिस्टर राम उतार क्या आपने मुल्जिम विश्व परताब को बिल्ला का खून करते हुए देखा इस सवाल का जवाब देने से पहले मैं खूद इस अदालत से सवाल पूछना चाहता हूँ क्या मुझे वो सवाल पूछने की इजाज़त है आपको यहां सवाल पूछने के लिए नहीं जवाब देने के लिए बुराया गया है पूछने दीजिये क्या पुछना चाहते हैं? देवी जी, गानून की कुर्षी पर भեՃच कर इंसाफ करने वाली देवी. पहले मेरे साथ इंसाफ कीजिये. बिल्ला के कतल के ठीक अदा गंटा पहले, मेरे जवान बेठे का किसी ने खून कर दिया. मेरे जवान बेटे का किसी ने खून कर दिया मेरे बेटे का कतल किस ने किया कौन है उसका कातिल और क्यों उसका कतल हुआ अगर इन सवालों का जवाब जानने की कोशिश की जाए तो बिल्दा कैसे मरा और क्यों मरा इन सवालों के जवाब भी अदालत के सामने खुद बोखुद खुल कर आ जाएंगे मेरा जवान बेटा सिता की आग में जलकर राख हो गया लेकिन मेरे बेटे की मौत का जिकर तक किसी करून की किताब में नहीं है गवाज जिस कतल का जिकर कर रहा है उस कतल के बारे में पूलिस डिपार्टमेंट ने कोई तैकिकाप की योर आउनर जिस वक्त बिल्ला का गत्र हुआ उस से थोड़ी देर पहले मुल्जिम विश्व परताब की छोड़ी बहन लक्षमी और गवा का बेटा अरुन जो दोनों एक दूसरे से प्यार करते थे मुर्द पाए गए ये मौतें खुदकुशी थी या कतल ये पता नहीं चल पाया हो सकता है कि मुल्जिम विश्व परताब को उन दोनों का प्यार उन दोनों का मिला पसंद न रहा हो और इसने उन दोनों के प्यार में रुकाओते पैदा की हो इस लिए मजबूर होकर उन प्यार करने वालों ने खुदकुशी कर लिया उनकी मौत के बाद किसी ने मुल्जिम विश्व परताब को बहाया कि बिल्लही उनकी मौत की वज़ा है उनकी मौत का जिम्मधार है और बिल्ला ही कातिल है बगए च्छानबीन किये हुए मुल्जिम उसको सर समझ बैठा और घुस्से से बागल हो गया इसने तलवार लेकर बिल्ला को पकड़ लिया और उसी तलवार से लोलोहान करके उसका खत्ल कर दिया उसे खत्म कर दिया यूर अगर ऐसे खतरनाक मुझरिम और कातिल के साथ पानून जरा से भी नर्वी बरतेगा या अजाद छोड़ देगा तो इस समाज में शरीफों के रहना ना मुम्किन हो जाएगा अब तक पाबलिक प्रोसेक्यूटर ने ना तो कोई धंके गवा पेश किये हैं ना कोई थोज सबूत पेश किये हैं फिर आप इसे किस बिना पर गुलेगार कह सकते हैं सबूत है यूर अनर ये रही वो तस्वीर जो बिल्ला के गवाद खैंची गई थी और ये वो तलवार है यूर अनर जिस से बिल्ला को उत्ल किया गया है बिंगर प्रिंट एक्सपर्ट के मताबग इस तलवार पर सिर्फ मुल्जम के उगल्यों के निशान है और ये वो रिपोर्ट हादिर है आपके सामने यूर अनर आईसे गुनागार और खून की होली खेलने वाले के लिए सिर्फ एक सजा है और वो है सजा मौत फासी मुझीम विश्यपताब तुम्हे अपने बचाओं में कुछ कहना है जज साहिबा अब तक बहुत कुछ कहा और बहुत कुछ सुना जा चुका है मुझे अपने बचाओं में कुछ नहीं कहना सिर्फ आपका फैसला सुना चाहता हूँ लोरान अगर ऐसे खतरनाक मुझरिम और कापिल के साथ कानून जरा से भी नर्वी बरतेगा या अजाद छोड़ देगा तो इस समाज में शरीफों के रहना नामुकिन हो जाएगा ऐसे गुनाकार और खून की होली खेलने वाले के लिए सिर्फ एक सजा है और वो है सजा मौत फासी पिछले मेने नविंबर की रात एक तारिक को बिल्ला नमके एक वेक्ति का मुल्जिम बिश्य प्रताप ने कतल कर दिया इस मंदर को कई लोगों ने अपनी आँखों से देखा उस बुनियात पर ये मकदमा आदालत के सामने पेश किया गया था पाबलिक प्रोस्टेक्यूटा ने फिंगरप्रिंस एक्सपारट के रिपोर्ट के जरीये ये थावित करने की कोशिश की कि मरने वाले ने जिस तल्वार से अपनी जान गवाई थी उस तल्वार पर मुल्जिम बिश्य प्रताप के निशान थे लेकिन इतने गवाओं की बैना सुनने के बाद स्रिफ एक कलवार पर उंगलियों के निशान के बिना पर किसी को गुनेगा ठहराना कानूनन गलत होगा प्रोसीक्यूटर ने इस अपील पर मकदमा दायर किया कि कई लोगों ने विश्य प्रताप को कटल करती है अपने आखों से देखा मगर एक गवाने भी इस बात का आदालत के साब ने इकरार नहीं किया इसलिए बेनिफिट आफ डाउट की बुनियाद पर आदालत इस मकदमे को खारीच करती है और मुल्जिम विश्य प्रताप को बाइजद बरी करती है स्ट्रत इस करत करत थारा प्राब करत करते है मिश्य जल्ड खार एक को टत आदालता थाएजद जाने आदारत इस की आख थ्रताब करत Abram तूम ज्जम आएलगर मुहन मैं ऽगम नजिए बिए तकパ्र undermine I want to meet somebody, I want to love somebody, I want to meet somebody I want to hit somebody, I want to eat somebody, I want to crush somebody, I want to crush somebody I want to hit somebody, I want to love somebody, I want to hit somebody, I want to love somebody I want to hit somebody, I want to remember somebody जयाँ करो जाँ करो लाँ करो है कर लुग जानला नहां करो बार्न नहां be रहां हुआ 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 है ऐसा है बेजमान आखो दे मत मारो ऐसे दे बात मान ऐसे देखो मुझे को हो जाओ लालालाला I want to hit somebody I want to eat somebody I want to crush somebody तुझे मोड़ दू तुझे तोड़ दू तेरी बाहो मैं मरोड़ दू I want to hit somebody I want to love somebody I want to meet somebody आखो kalo उरी अ हुआ है दूस्पट अप्रू कर दो यहाले बादिख ऴुआ है झाले दुआ है अधिए दूब अधिघ भाले हुस्म उतारे तेरा मुझे को बगावत पर हो जाओं न दिवाना पी के तेरा जहर हुस्म उतारे तेरा मुझे को बगावत पर हो जाओं न दिवाना पी के तेरा जहर कसलो कसलो तुझको ऐ कालिल दिल पर आगर तु हिद में संपरी आगर तु लफ संपरी आगर तु में संपरी मुझे मार दो, मुझे तोड़ दो मेरी बाहँ हो तो रड़ दो मुझे मोर दो, मुझे तोड़ दो मेरी बाहा हो तुम रोड़ी दोड़। I want to hit somebody! I want to hit somebody! I want to love somebody! I want to love somebody! Shut up! विश्वा, विश्वा, छोड़ दो इसे! छोड़ दो! क्या हो गया तुमको? इन लोगोंने मुझे माट डाला लाता! खतम कर दिया मेरे दिल को, मेरे वजूद को! अब सिर्फ एक यास पर सिंदा हूँ, कि मुझे इन लोगों से बद्ला लेना है! कानून ने तुम्हे बेकोसुर ठेहरा कर फांसी के बंदे से बचा लिया! लेकिन सर्च क्या है वो सिर्फ तुम्हारा दिल जानता है! एक जर्च की महरबानी और दया ने तुम्हे बचा लिया! और उसी दया और महरबानी का अपमन करना चाते हो! एक नेक और शरीफ इंसान बनकर चीनी के बजाए, तुम अपने हातों को लोगों के खुन से रगना चाते हो! यह तुम्हारी गलत पहिम है लता! मैं किसी की दया और महरबानी की भीक पर जिंदा नहीं हूँ! अदालत में मेरा चुर्म सबित नहीं हो तका, इसलिए मुझे बाहिजद बरी किया है! नहीं विश्वा, यह मेरी नहीं, बलकि तुम्हारी गलत पहिम है! अगर वो सचना होता, तो वो जड़ जिसने तुम्हे बाहिजद बरी किया है, उसने इस्तिफा क्यों दे दिया? तुम? यहां कैसे आना हुआ? मैं आपसे एक सवाल पुछने आया हूँ! आपने मुझे गुनेगार क्यों नेटर आया? बरी क्यों कर दिया? यह कोई सवाल थोड़ी हुआ? तुम बेकस उर्थे? किसी लिए बरी कर दी गया है? पैट सौल? यह जूट है! अगर यह सच होता तो आपने अपने अपने होदे से इस्तिफा क्यों दिया? क्योंकि कानून से विद्रोग करने के एसास ने आपको जच की पवित्र कुर्सी छोड़ने पर मजबूर कर दिया, शर्दादवी शराफत की खाल ओड़े हुए ये बैमान, इंसानियत के नकाब ओड़े हुए ये शैतान, ये राक्षर्स, जिन्होंने हद से बढ़कर जुन के है, बेगुनाव के खून को पानी की तड़ा बहा है, इनके मुकाबिले में तुम्हारा जुन तो कोई हैसियत ही नहीं रखता अगर ऐसे लोग कानून के शिकांजी से बचते रहें और कानून उनका कुछ ने भीगर सका, तो तुम्हारा बच्चाना तो ऐसे है, जैसे भरे हुए तलाव के मुकाबिले में एक कत्रा पानी, ये है वैसे लोग अब समझे मतलब क्या है, कानूनन जिस बिल्ला को उमर भर जेल की सलाखों के पीछे होना चाहिए था, वो बिल्ला अजादी की जिन्देगी गुजर रहा था तुमने उसका कतल कर दिया, जो साजा उसे आदलत ना दे सकी, वो साजा उसे तुमने दे दी मैं जानती थी कि ये कतल तुमने अपना दाती बडला लेने के लिए क्या होगा, उसके बावाजूद भी मैंने तुम्हे बाइज़द बड़ी कर दिया है, स्रीब इसलिए, उसी बाहन ने, उसी बाहन एक गुने गर को उसके पापो की सजा तो मिल गई, साथ साथ मैं ये भ हुआ, उस जुर्म के जिम्मेदार भी ये ही लोग है, मैं जानती हूँ, मेरे जच की कुर्सी छोड़ने की खुशी में, आज मेरे सम्मान में उन लोगों ने एक शांदार प्रोग्राम रखा है, कानुनन जिनके हाथों में हाथ करिया होनी चाहिएती, आज वो हाथ मुझे फूलों के हार पेनाएंगे, चलो, तुम भी चल कर वो तमाशा देख लो, आओ Here comes the great lady, a symbol of justice, इंसाफ की देवी, खालून की मूर्थी, जस्टिस शार्दा देवी, हम इंका स्वागत करते हैं, तालिया दोस्तो, आज बड़ाई मन्हूस दिन है, वो इसलिए के शार्दा देवी, जिन्हें जट की कुर्सी पे बैठकर कई साल तक बहुत आहम वसले करने भी बाकी थे, इन्होंने अपने ओदे से इस्तीफा दे दिया है, और कानून के दुनिया में एक ऐसी खाली जगा छोड़ को सुना करें, इसका हमने इंजाम कर दिया है, मैं ये टेप रिकॉडर का नाची स्तोफा अपनी तरफ से इने पेश करता हूँ, इसमें इन्ही का सुनाओ एक फैसला इन्ही के आवाज में रिकॉड़ेड है, मेरी आप अधरा से गुजारिश है कि बड़ी शराफत और तव को उमर भर जेल के सलाखों के पिछे होना चाहिए था, वो बिल्ला अजादी के जिन्दे के गुजर रहा था, तुमने उसका कदल कर दिया, जो साजा उसे अदलत ना दे सकी, वो साजा उसे तुमने दे दी, मैं जानती थी कि ये कदल तुमने अपना जाती बड़ा लेने के जानती थी कि मैं जो गलती कर रही हूँ, वो गलती एक दिन बोच पन कर सारी दुनिया के समने मेरा सर चुका देगी, फिर भी मेरे मन का फैसला ना बदला, मैंने आने वाली हर तकलिफ के लिए तियार होकर तुम्हे रहा कर दिया नए जजज साहब, शार्दा देवी की जगा, उनका ओधा समालने वाले जस्स चकरवर्ती साहब, इस बेजबान टेप रिकॉडर की आवाज सुनने के बाद, आपको पता चल गया होगा, कि शार्दा देवी ने वक्त से पहले इस्तिफा क्यों दिया, आपको ये भी पता च है ये नहीं, फैसला आप सुनाइए, क्योंकि कानून के फैसले, जजज के होटों से अच्छे लगते हैं इंस्पेक्टर, ये सर, अरेस्टर मेडम ठरिये, अगर मुझे रिया करना इनका गुना है, मुझे बरी करना इनका कसूर है, तो ग्रिफता कर लिजे मुझे, तनाइया हद करी अभी नहीं, अभी तो कानून के साथ बदसलूकी करने वाली जजज पर मुकदमा चलेगा तुम्हारा नमबर अभी दूर है, चलिए मैडम आभ या, इससे क्या पूछती हो, इस चंदा की चांदी के पती मैं हूँ, आजा मेरे पोपर, इस पेख के पिंजरे को तू तो तोर कर बाहर, आजा मेरे पोपर देखे, आप इस वांते साइन कर देगे, क्यों इनको आपरेशन करना पड़ेगा, वना इनकी जान को खत्रा है, ओमाइगा, इसकी जान को खत्रा है, यह भले मर जाए लेकिन मेरे बच्चे को किसी भी आलत मा बचा लो, नहीं तो मेरा ख़डू स्वाप मुझे, बच मारेगा कर दो, कर दो, कर दो, कर दो, कर दो, मेरा बच्चे को बचा लो, ओ पोपट के बाफ, हम जरा इस कागस पर भी दस्ताखत कर दो, इस पर क्यों अरे उस कागस पर इसलिए दस्ताखत किये कि ऑपरेशन करना है, और इस कागस पर इसलिए कि चाहे बच्चे की मा मर लेकिन बच्चा जरूर बचना चाहिए मुझे किसी भी हालत मा बच्चा बनना है, जल्दी करो पिता जी पिता जी आप दादा जी बनने वाले है अरे जीओ, मेरे लाल तू तो ऐसे कर रहा है, जैसे मुझे चाटा कलमनी का भालेक बना दिया वा बबु क्या बात है बबुजी, आप बात खुश नजर आ रहे हैं अरे खुश, आज तो आप खुशी के मारे फटा चला जा रहा हूं मकर तुरे इतनी बड़े खुश ख़बरी मुझको ने चुनाई खुश ख़बरी? कैसे खुश ख़बरी? मुझे सब मालू है कि मेरी बबु माँ बनने वाली है नहीं बाबुजी, ऐसा सवभाग यह कहा, जो मैं कभी माँ बन सकू आप दाधा जी बंडर्ड Südis मे बनने वाले हैं आप दाधा जी दूसरे वाले हैं दूसरे वाले कि लडादा बनने के लिए दूसरे किसने का बैे यह कहाने क् Amazing fighter में गीना एक हना हन पनी अपने भाबे आटए वाली चंदाgovernas मेरे खुबसूरत बच्चे को जनम देगी है चंदा तेरे बच्चे की माँ बनने वाली है अबे खच्चर नालायक गदे उन्हें मुझे बेंजोरी कि नीचे दपा के राख दिया आप तो बैठे है तेखा बाबुजी मेरे सुखी संसान में इन्होंने काठी बिछा दिये मैं मार जांगी अले ले बैटी नी हाँ मारा खंदान पहले भटका खा चुका है तुए काम कर तू अंदर जा मैं इसको सामालता हूँ तू जा है तू जा है तू बच्चा पैदानी कर रहा है बलके मेरे दुनिया पे गिरने वाला है अगर तू ने मुझे पहले बादा नी होता है तो मैं चंदा को बेंस लोरी के बिलेटा के लिए दबागे रख देता है पिता जी हाँ छोड़ो हाँ छोड़ कितर गया पिता जी आप आदमी होके गिरकट कितना रंग बदलते हो आपने मुझे से पहले का कि बच्चा पादा कर बच्चा पादा कर जब मैंना बच्चा पादा कर दिया तो मुझे ऐसे दोरो जैसे दोभी गाट में दोभी कपड़त पटियारे क्यो लाग पॉस बगा दीजिए अंदर क्या अंदर क्या अंदर क्या अंदर क्या अंदर मेडम वीश्वर प्रताप आपसे मिलने आए इनसाफ की मूर्ती आज जेल की सलाखों के पिछे गईदी की तारा जिन्देगी गुदा रही है ये मनजर तुम से देखा नहीं जाएगा विश्वा तुम जाओ यहाँ नहीं मैडम नहीं आपकी इजद आपकी मरियदा टुकड़े टुकड़े हो गई आपका नाम आपकी शौरत मिट्टी में मिल गई आपकी बेज़ती हुई जग हसाई हुई और यह सब मेरे करण हुआ है जब लोग आपका नाम लेकर हसते हैं तो मुझे ऐसा लगता है कि उस हसी में से एक सच छाग रहा है और वो हसी खंजर बनकर मेरे सिने को छेट कर निकल जाती है और मुझे साहनी जाएगा मैडम मैं आज ही अदालत के नाम एक दर्ख्वास भीच रहा हूँ कि मैंने आपको धंका कर अपने हक में हैसा देने पर मजबूर किया है अपनी दोश है मैं अपने कसल के इसाम को कबूल करके खुद को कानून के हमाले कर दूँगा मैडम बिश्वास तुम्हें देखकर मुझे कुरुश शत्र के भैनक युद में अपने सम्मंधियों को मुकाबिल पाकर हत्यार ठेकतेने वाले अर्चुन की याद आ रही है मैंने तुम्हें इसले बेकौसूट फैरा कर बड़ी नहीं किया था कि तुम भुचतिलों की तरह घुपने टेक कर दोबारा कानून के आगे हार मान लोगे मैंने इसलिए अपने कुर्शी सी स्थपा नहीं दिया था कि तुम दुख से घबरा कर वक्त के आगे अपना सर चुका लोगे यहां होने के बाद मेरी हर साथ मेरे खून का एक एक कत्रा पुकार पुकार कर कह रहा है कि विश्वा उठ बदला ले मिटा दे सालीमों की हस्ती जला कर राख कर दे शैतानों की लंका और मेरा जमीर कह रहा है कि रुक जा हरना तरे बदले की आग एक पवित्रात्मा की छिता बन जाएगी एक देभी बली चड़ जाएगी इसलिए अपने जमीर की आवाज सुनकर मैं अपने हार मानने के लिए मजबूर हो गया हो मैडम विश्वा, हार मानने पर मजबूर करने वाले तुम्हारे जमीर को मैं अपनी जिन्देगी की एक कहानी सुनाते हूं उसे सुनकर तुम जवाला मुखी की तरह फूट पड़ोगे या कारों की तरह हार मान लोगे इसका फैसला तुम ही करना है यह उन दिनों की बात है जोग मैं क्रिमिनल लॉयर की हैसे असे प्रैस्टिस करते थी शारदा आज एक अजीब किस्म के पोस्ट मॉडनों का केस मेरे पास आया एक और जिसके दो बच्चे थे एक शैतान ने उसकी इज़त लूटी अब हागन पहले विद्वा थी पेचारे बच्चे भी आनाथ होगे उसके साथ हां यह ख़वर मैंने आज के अख़वर में पड़ी है वगिल साब नमस्ते नमस्ते परमाई वगिल साब आज के अख़वार में आपने पढ़ा होगा के सावी तरणाम के एक औरत के किसी ने इज़त लूट ली और बाद में उसका खून कर दिया आहां पड़ी है वो लड़की अपकी बहन थी जी नहीं तो क्या हुआ आपकी बेटी थी नहीं तो पिर आपका इस केस के साथ क्या संबन्द है अगर साफ लबजों में कहा जा तो सौरत की इज़त मैंने लूटी थी मेरा नाम सिकंदर लाल ठककर है मैं आपके पास बड़ी उम्मीद लेकर आहूं मुझे बचा लीजे आप इस शहर की सबसे बड़ी लायर हैं हम जितना कहेंगी मैं पैसा देने को तयार हूं बस मेरा केस अपने हाथ में ले लीजे हमोश एक स्त्री की इज़त लूटकर उसके बच्चों को अनात बनाने के बाद दूसरी स्त्री के पास आए हो के वो तुम्हारी जान बचा ले तुम्हारा केस अपने हाथ में ले ले प्लीज, प्लीज वकील सावा, प्लीज मिस्टर सेकंदलल ठककर प्लीज, आप सॉम्हाफ कीजिए अगर आप पैसे लेकर लोगों को बचाने का धंदा नहीं करती है तो फिर कानू पर का फाइदा क्या आपका? कानून गुनेगार को सजा देने के लिए होता है उसे बचाने के लिए नहीं अगर कानून का काम गुनेगार को बचाना नहीं है तो फिर मुन्सिम के बचाओ के लिए वकील क्यों होता है अगर तुम यह कहने के लिए आये हो, कि मैं किसी का खून करके आया हूँ और पैसे आपकी जेब में डाल कर वो खून आपके काले कोट से पोचना चाता हूँ तो यह कानून का अपमान है, और एड़ोकेट शार्दा यह कभी सहन नहीं कर सकती इसलिए जिस रास्ते से आया हो, उसी रास्ते से वापस चले जाओ जाता हूँ, बड़े आराम से जाता हूँ और साथ में यह भी कह के जाता हूँ कि इस देश में वकीलों का काल नहीं है, पैसे फेकूंगा तो तुम से जाना चाला अक और अकलमन वकिल खरीदूंगा और अपने आपको बेगुना थाबित करके दिखाऊंगा, आप देखते रहिएगा ठैरी, अगर आप मुझे दो लाक रुपिया दे सकते हैं, तो मैं आपका ये केस अपने हाथ में लेने के लिए तेयार हूँ ओ येस, सिंगल पेहमेंट, लेड़ी कैश थैंक यू आपने आज तक कोई पाप, कोई जुरुम नहीं किया है ना? नहीं, बिल्कुल नहीं, कभी नहीं आज तक किसी आख़बार में आपके बारे में कोई गलत ख़बर नहीं छपी है ना? रे रामरम आखबार में क्या किसी दीवार में भी मेरा नाम आज तक नहीं लिखा गया है आपकी शादी होगी? जहां, दो बच्चे हैं मेरे छोड़े-छोड़े अब देखी ना दो बच्चों के बाप पर एक विद्वा की इज़त लूटने के लगा दिया कितना जुल्म है, आप ही बताईए मिस्टर सेकंदर लाल ठककर बगर आख के, कभी धुआ नहीं उठता ये कहबत तो आपने सुनी होगी? जी नहीं, अभी तक नहीं सुनी सौरगी है, साभीतरी देवी को आप जानके थे? जहां, उसका पती मेरे ट्रांसपोर्ट कंपणी में ड्राइवर की ऐसी से काम करता था वो ड्राइवर लॉडी के अक्सिडेंट में मारा गया ना? जहां, वो पीता बहुत था मैंने उसे कई मरता समझाया कि देख तू बाल बच्चे वाल आत्मी है कि शराब खाना खराब है, बरबाद करती है कि दुचको पर नहीं माना और एक दिन नश्य में इतना दूता कि बेंस गाड़ी के बैक टायर के नीचे आकर कुछ चल गया और वोई पड़बड़ा के मर गया बिचा रहा है वह दुख्वा मुझे और उस ट्रैवर की पत्नी अपने पती की अचानक मौत से विद्वा होगी उसके बच्चे एतीम होगे बच्चो का पेट पालने के लिए उसके पास एक फूटी कौड़ी भी नहीं थी ऐसी हालत में वो एक दिन आपके घर आई आपके पैरों पर गिर कर आपसे दय की भीक बंगने लगी तब आपने उससे ये कहा कि वो एक रात अगर आपके साथ गुजारे तो आप उसकी जोली नोटों से भर देंगे तो आप मेरी वकालत कर रही है कि मेरी दुश्मनों की वकालत कर रही है कि आपके दुश्मनों ने यह कहकर आपके उपर इल्जम लगाए ना अब इस बात में स्रिव इतनी सच्चाई है कि वो और रात के वक्त पैसे के लिए आपके घर आई और आपने बड़ी शराफर से उससे यह कहा कि रात के वक्त इस तरीके की बात नहीं करते सुबा ओफिस में आकर करना यह समझा कर आपने उसे अपने घर से रहाना कर दिया ठीक रात के आट बच कर चालिस मिनित पर कर गए मत मैं यह सब आपके भले के लिए पूछ रहे हूं खूल कर जवाब दीजी विदिया उस बत रात के ठीक आट बचकर चालिस मिनिट हुए थे जब मैं उनको घर से रहाना किया Good. That's all, Your Honor. अब मैं सावीत्री देवी की लाश का post-mortem करने वाले दॉक्टर स्रीकान को अदालत में बुलाए जाने की इजाज़त चाहती हूँ. Permission granted. दॉक्टर स्रीकान, स्वारगी और सावीत्री देवी की post-mortem की रिपोर्ट से आपको क्या पता चला? रिपोर्ट से साफ जाहिर है कि उसके साथ जबरदस्ती की गए और उसके बाद उसकी हत्या कर दी गए. क्या आप बता सकते हैं, उनकी हत्या तक्रीबन कितनी बज़े हुई होगी? यह कोई आज बचकर 40 मिट के आसपास, उसी वक्त ये खट न हुई. अब जा सकते हैं, अब जा सकते हैं, अब जा सकते हैं, और जाहिर हो जाएगा, और इसकी जिन्दीगी खत्रे में परजाएगी, इस डर्स से इसने सावित्री देवी की हट्या कर ज़िए. ऐसे नीच लोगों को बेकुसुत साबित करने की कोशिश भी करना, मेरा जमीर गवारा नहीं करता, ऐसे गिर हुए इंसान का केस लड़ना, कानूनी तालिम का अपमान करने की बराबर है, इसलिए मैं इस केस से अपना नाव वापस लेती हूँ, और मैंने जो आदालत का किन मैंने इस कुणे मारे जाने का को अब किस दूटी है, मैंने जानने लिए, उसने पॉद माण डालत अपने आपको, मैंने जानने लिए उसके वकेल साहबा, मुझे धोका देकर, मेरे पैसे लेकर तुम्हारे पैसे मेरे पास नहीं है अपनी हावस के शैतन पर तुमने जिस सावित्री देवी को बली चड़ा दिया मैंने तुम्हारे सारे पैसे उनके बच्चों के नाम फिक्स डिप्रोजिक में रखवा दिये दुनिया की किसी भी आदलत में तुम्हारा मुकदमा पेश होता, वो तुम्हें सदा देती लेकिन कोई भी आदलत सावित्री देवी के अनात बच्चों की परवरिश नहीं करती हो सकता है, कल हुआ हालत से मजबूर होकर चोर बन जाएं, गुम्रह हो जाएं इसलिए कल समाज में दो चोर, दो मुझरिम और ना पैदा हो, मैंने आज ही तुम्हारे पैसे से उन्हें गुम्रह के रख्ते से रोक लिया, उनके भविश्य को बचा लिया और आप अपने भविश्य की चिंता कीजिया, वकील साहिबा मुझे हट कड़ियां लगवाकर जेल के काल कोटड़े में पहुंचा कर अपना सर फकर से उचा मत कीजियेगा मैं वापिस तो जरूर आउंगा, सिर्फ मेरे वापिस आने का इंतिजार कीजियेगा, फिर देखना थमाशा, चलाब मैंने सुचा, तीन साल की कड़ी सजा के बाद ठकर अपने केपर पच्टाएगा, अपने गुणाओं का प्राइश्चित करके सीधे रस्ते पर आजाएगा लेकिन ऐसा नहीं हुआ, जेल की कड़ी सजा ने उस गुणागर के जहर को और भी गड़ा कर दिया एक दिनों जेल से खतरनाक जहर इली साप की तरह निकला, बगले की आग मन में लेकर मेरे घर आया, वो दिवाली की रात थी अरे वा, ये क्या? ये इनसाफ की मूटी है, इस इनसाफ की देवी ने जिसने मेरे बेटे को जनम दिया है, उसे आज दिवाली के मौके पर इनसाफ की देवी का लौकेट तोफे में देना है, ताकि बड़ा होकर, वो भी अपनी मा की तरह सच्चाई के रास्ते पर चले, इनसाफ कर साथ दे, और दुल्म के सामने कभी अपना सर न चुपए इसकी नौबत ही नहीं आईगा क्योंकि सिकंदरलाल ठक कर जेल से वापिस आगया अब नहीं इस सर उठाने के काबल रहेगा और जुकाने के काबल रहेगा क्योंकि आज के बाद इसका सर ही नहीं रहेगा क्योंकि जिर्टने को कॉए नहीं आईगा पुकिन साहबर, खड़ी देख लीजे, उस रात की तरह इस वक्ट भी आठ बच कर 40 मिनिट हुए हैं, अगर इस बार तुम मुझे जेल भीज़ा कर दिखा दो, मैं तुम्हें मान जाओंगे, चलो कानून और समार से बाफादरी करते हुए, मैंने अपना पती खो दिया, अपना एक साल का बेटा गवा बैठी, जिसका अज तक कोई पता नहीं चला, और फिर ऑलाद की जगा अपनी गोद में कानून और इंसाब की परवरिश करने लगी, मन में उत्ती ऑलाद की याद को अखेले में अन्नाय और सुलम पर हसु भाती रही, एक उकिल होते हुए, कानून की रक्षक होते हुए भी, मैं उस रक्षर सिकंदर लल्ठकर का कुछ नहीं बिगार सकी, उसे कोई भी सासा नहीं दिलवा सकी, तुम, हाविश्वा तुम, अगर तुम से हो सके, तो उन दरि को ठोकर मनने वाले, उस ठकर को नहीं चोड़ूँगा जर सहीवा, आपके आंखों से आंसों के सलाब बहने वाले, और मेरी आंखों में रश्टर की तरह चुपने वाले, उस सिकंदर लल्ठकर से कहूंगा, कि जिन्दगी की घडियां गिना शुरू कर दे, क्यूंकि तेरी विश्वा, ये लॉकिट तेरे बच्पन के निशानी है, इसे सम्हाल कर रखना बेटा, मेरा समय पूरा हो चुगा, सुन न, आद से दस बरस पहले की बार है बेटे, तुझे दिवाले का तूफा समच कर, मेरा बेटे, तुझे दिवाले का तूफा समच कर, मैंने अपने गले से लगा लिया और अपनी बेटी लक्षने के साथ, तेरी पर फिश्वा ही, अब अपनी बेटी लक्षने को, तुझे', सौंप कर जा रहा हूं, अब तूई है, तभख ऊचु, इसका द्यार लगना, विश्वा, बाबा, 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 दा Brenda इस केस की कारवाई पूरी होने तक श्रीमति शारदा देवी किसी भी हालत में इस शहर की सरहत के बाहर नहीं जा सकती इसी कंडीशन की बुन्याद पर श्रीमति शारदा देवी को जमानत पर रिहा करने का हुपम दिया जाता है हुआ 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 है है भगवारी है यी लॉकेट मेरे मुन्ना का है मेरे बच्ची का है को लाएई इसे किसे रखा इसे इस मा के प्यार को जो पा ना सका उस बेटे ने रखाए मा की मम्ता को जो तरस्ता रहा उस बेटे ने रखा है गरीबी और मुफलिसी की आग में जल जल कर अपने आप बड़े होने वाले गुम नाम बेटे ने रखा है इसका मतलब तुम अगर वो बदनसीब और तुम हो जो अपनी कोक से पैदा होने वाले बेटे को लोरी का करसुला ना सकी तो इतने बरसों तक मा के प्यार और उसकी मम्ता के लिए तड़प तड़प कर जिन्दा रहने वाला वो बदकिसमत बेटा मैं हूँ एक ननी से जान की परवा ना करते हुए उन राक्षसन उसकी जान लेनी चाही लेकिन भगवान की ये मर्जी नहीं थी इसलिए वह बच्चा जिन्दा रहा जिसे एक नेक दिल इनसान ने अपने हाथों से पाल पोस कर इतना बढ़ा कर दिया मा इतना बढ़ा कर दिया हाँ, बेटा मा मेरा मनना मा बीटे, मैंने आज तक जिस निये देपता पर भरुसा किया था जिस धरम देपता पर बिश्वास किया था मैंने कभी सोचा भी ने था कि वो, वो मुझे एक दिन मेरा बेटा वापस दे दिखा मैं आज तक बीना किसी खौईश की एक लाश की तरह जिन्दगी गुजा रही थी लेकिन आज, आज मुझे पाकर, मुझे एक नहीं जिन्दगी मिलगी नहीं जिन्दगी तो मैंने की मा, मुझे मिलिये आज तुम्हारे चन्लों की सौगन खाकर कहता हूं, मा उन कातिलों से अपने पिताजी के खून का पत्ला लेकर रहा हूंगा अपनी मा के दुख और तड़प का हिसाब चुका हूंगा मुझे आशित बदे मा, कि मैं कानुन की आँखों से पट्टी हटा कर उसे असली मुझे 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 की शकल दिखाऊं तमाम अत्ता चारों ना इंसाफियों का हिसाब चुका हूं मुझे आशित बदे मा, मुझे आशित बदे इस हाथ की रीखा तो बताती है क्या आप त्रिकोन पर बली हो जाएंगी पिता जी ये त्रिकोन क्या होता है मेरा सर यार जोची माहलाज तुम ठीक से देखो ना यार कैसी बात करें सेट जी आप हमारे हास्त ज्यान पर शक कर रहे हैं अरे काई का ज्यान कुछ आता जाता है नहीं जूर मुड की शेंडी खड़ी करके अपने आपको जोतर शी समझते हो जोड़ा मेरा हाथ लाल फोन मैंने उठाओंगा पिताजी पिताजी लाल फोन आपका फोन ओ रॉंग नंबर रॉंग नंबर नहीं ये वक्त की आवाज है कौन बोला है तेरा दुश्मन विश्य प्रताप ओ पैदी विश्वा अगर तुम इस फोन का नंबर मिला का से है फोन नंबर अरे तु कब मरने वाला है ये तक मुझे मालूम है तो फोन नंबर मालूम करना कौनसी बड़ी बात है अगर बेहुदा बखाउस बंकरो बेहुदा हरकते इस वक्त तू कर रहा है ठेकर सुन, कुनलियों पर विश्वास मत कर, इस वक्त तेरी जान मेरी मुठी में है, मैं अगर मुठी खुलनू, तो तू भसम होकर मिट्टी बन जाएगा, साउधान रहना, मैं सिधे तेरे आफिस में आ रहा हूँ हराम खोर, तूने मुझे फोन उठाने के लिए का क्यों? अजीम मुश्यमत है, फोन उठाओ तो धपड, नहीं उठाओ तो धपड, यह किस ताइप का बाप है, इस ताइप का बाप तो मैंने साली दुनिया में नहीं नहीं देखा नहीं, सुन, आज के बाद यह लाल फोन मैंने, सिर्फ तू उठाना, और अगर कोई दूसरा उठाओ तो वो कस के थपड माना कि उसका मुश तेलेफून की तरह लाल हो जाए, समझ गया? शेराशेट, मेरी गाड़ी से निचे उतरो क्यों भई? इस गाड़ी का मालिक मैं हूँ, तुम कौन हो तो मुझे निचे उतरनवाले तुम्हारा बाप क्या कहा, व किदर विश्वा विश्वा नहीं, विश्य प्रताप के विश्वा-परताब क्या दिघ्वतिती आ। मालु मने नॉक्रीन से क्समेंडिया ग debating लिए गते है कियो क्योंकि तो एक कातिल और कंपनीमे nine कि नहीं कर सकता है अदालत के सफीलें साफ साफ ऐलान कर दिया है कि मैं गतिल नहीं हो जैकिसी ये आदालत के कानून को जिस तरह जमीन जोदने वाले किसान की मिलकियत जमीन होती है रिक्षा चलाने वाले की मिलकियत रिक्षा होती है उसी तरह सड़कों पर दोड़ाने वाले की गाड़ी उसी की मिलकियत होती है कि उत्राजीय एक टाइप का अदमी इसके टाइप से उलगटा यह मेरी इस कभी नहीं होने देगा क्योंकि और जात थी आदत है वह जिसे पसंद करती ए उसी के साथ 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 हुजा विश्वा का बच्छा लगता करती इस लादा मेरी यह कभी नहीं एन क्या है ठी 90 थे मैं अपनी ठोकर से तक्दीर के फैसले बदल दिया करता हूं चल अभी और इसी मस्त लटा को तीरी दुलहन बनाता हूं चाल चोड़ दो चोड़ दो मजी चोड़ मेरा बाद है रो बंडित है विश्वा विश्वा नहीं विश्य प्रताप कहो कि अच्या बिश्वा को जानता हूं और बड़तापको जानता हूं चल जेए-ось से वरहना क्या कर लोगो गया इसी तरह से मुझे जाने को कह लेओ उसी सीधी तरह से लटा को छोड़ दो जो छोड़ दूँ यह कोई लारी नहीं जिसके मन में आ वो लेकर चला गया यह एक इज़तार घरानी की शादी का सवाल है मैं इस बंदर के साथ हर्गिस हर्गिस शादी नहीं खुरूंगी सुलिया किसी लड़की की मर्जी के खिलाब उसकी शादी कराना शादी के पवित्र बंधन का मजाग है और यह मजाग मैं हर्गिस नहीं होने दूना यहां कोई शादी बादी नहीं होगी तैया अपने अपने खर जाई तैयरो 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 शादी होगी पाटनर अब इंजार किस बात कर चाजी की सगनी में इसकी चिता जला डलो इसे तुम ऐसे कच्छा चबा जाओंगा आर्णज मकाा फॉरिय और्णानर तुम था इसकी ऐाज्छी dau जार्णेषा झार्णेशा सकंदार परणेशा क्शफ़ लखिए संब दरुी कि लगट कि अब देसा है कई बड़ा कौ में रया है फिरुट रविर ऴुरुने इस्फ दूए कर दूमें कर दो ईब मैद कि दो ध भे दुट कर दो caca कर दो कर दो कर सकता है हुआ है रहा है फब है परिप्स का फसा झार प्रॉब पार पनेखिए लुब गयोग जाच पार हुआ है पार जसे दोंगो जसे ब एषिए ूपकर निय धु़ कुनिष भूनु छूनुछ शी जêu कुनिछ गुबकी पार लो जाज तोरकतक का तोरकत का मुदकर लोगनुछ लटा जाट जाटी गास कर समझ में नियादेट ने खुफिय गुप तरीके से चादी रखी थी इस हराम खुल विश्वा को पता कैसे चल गया पिताजी पता विश्वा को कौन लेकर आया कौन मैं लेकर आया हो तो बच्चा पइला करने की सकता दूसरों के भी शादी ने होने की कजंहीं तो है इसाट का। हुँ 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 तुभी बेकरा, मैं भी बेकरा तुभी बेकरा, मैं भी बेकरा तुझे छूना चाहे सासों के तार होता नहीं हमसे और इंतिदार तुभी बेकरा, मैं भी बेकरा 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 अघरा बेकरा मैं भी बेकरा मुप है या या निटिया गूरा नहीं है कि भाम तेरे समचने कुफ़े ताब मेरे अर्मा कबसे सीन से तेरे लिपटने को बेचे नहीं जिस मोजा कब से बाहा में तेरे सी मकेले को वेताद मेरे अर्मा कब से सीन से तेरे लिपटने को बेचे नहीं जिस मोजा कब से रहा नहीं खुद पे मुझे इस्यार तुभी बेकरार में बेकरार कि अवार्य को बेचेश कराद में तेरय वीजर कर डाइब कि बेचे उपर में बेचेश थे नहीं को बेचेश करादी को sound kurikon शुद बडे़ के बेचेशों बेचेश़ करेशनी करे लिए जिस में बेचेशनी का ृब सौसूरज की आप लिये है जेरा है वो गुलाब तेरा सौसूरज की आप लिये है जेरा है वो गुलाब तेरा ताब कहां इनसा में इतनी देख सके जो शबाब तेरा तेरा हुसन उप्दिरत का एक शाहकार तू भी बेखरार मैं भी बेखरार मुझे छोना चाहिए दासों की तार होता नहीं हमसे दोर इंतजार भी बेखरार मैं भी बेखरार तू भी बेपरार, मैं भी बेपरार विश्वा, विश्वा क्या बात है, मैं तुम्हें पसंद नहीं, या मेरी सूरत में कोई कमी है तुम उससे दूर क्यों जाना चाहते हो मैं तुम से दूर नहीं जाना चाहता, बलके अपने फर्स के करीब जाना चाहता हूँ और वो फर्स, जो मेरी चान भी ले सकता है जब तक मैं शर्दा दवी का कर्स अपने सर से उता नहीं लेता जब तक मैं उन दर्दनों से बतला नहीं ले लेता उस वक्त तक तुम मुझे भूल जाओ यही वक्त की आवाज है चारदा देवी चारदा देवी ओन हो तुम क्या बात है तो आप ही है जेस्टिस शारदा देवी जिन्होंने जर्ज के पवितर गद्दी पर बैठकर इंसाफ से बे इंसाफियां की है जेस्टिस के पवितर आवदे को कलंग लगाया है खुद के इंतकाम के लिए अपना जात ही बदला लेने के लिए एक आदमे को इंसान से राक्षस बनाने वाले उखुदकर्ज औरत आपी हैं बहुत कुछ हुई आपसे मिलकर और अवरत जात के नाम को उसकी पवितरता को बदनाम करने वाली उस शारदा देवी का चहरा कैसा होगा एक बार देखना चाहती थी देख लिया नमस्ते ठैरो तुम यहाई मुझ पर बिना सोचे समझे इल्जाम लगाया और ऐसी ही चली जाओगी मेरा जब हमी सुनोगी क्या सुनो आपने जो नाइंसाफियां की है उसके लिए लाग सफायां पेश कीजिए फिर बे उस नाइंसाफियों में से इंसाफ की खुश्बुक कभी नहीं आ सकती इसलिए मैं जा रही हुँ इंसाफ करने वाली जर्सिस जूटी हो सकती है मगर इंसाफ कभी छूटा नहीं हो सकता जो छूटा होता है वो अन्य होता है और नियाएं हमेशा सच्चा होता है मैंने तुम्हारे साथ कोई अन्य नहीं किया फिर तुम मुझ पर इल्जम लगा कर क्यों जा रही हो आपका जमीर जिंदा है? वो तुमारी बाते सुना चाता है तो फिर सुनिया और मेरी बातों का जवाब दिजी विश्वा को आपने गुम्रा क्यों किया? अपना जाती बदला लेने के लिए उस जले उए इंसान के दिल में नफरत के आग बढ़का कर उसे सही रास्ते से क्यों बढ़का दिया? क्या इंसाब के किताबों नहीं आपको यही सबक सिखाया है? जर्ज के कुर्सी पर बैठकर आपने ही तजर्वा हासल किया है? यहीं आदर्शय आपके जवाब दिजी उस से के मारे, तुम्हारे होटों से शब्दों के साथ साथ चिंगारिया निकल रही है मैं पूछ सकती हूं उसके साथ तुम्हारा रिष्टा क्या है? अगर रिष्टों के मताबिक आपका जवाब होगा, तो सुननी जी, विश्वा मेरा होने वाला पती है ओ, देखो, अगर भगवत गीता किसी बच्चे के हाथ में दी जाए, तो उसे यह कहकर रखतेगा, कि उससे कोई तजविर नहीं है और अगर वही गीता किसी समझतर इंसान के हाथों में दी जाए, तो वह उसे एक पवित्र गंद समझकर अपनी आखों से लगा लेगा मैं तुमसे पुछती हूँ, तुम्हारे हाथों में अगर गीता दी जाए, तो तुम क्या करोगी? बोलो, उसमें पता हुए उससे लोको समझोगी न, धरम की बारिक्यों को तलाश करने की कोशिश करोगी न, और अगर नहीं करोगी, तो और अज़ात के नाम को कलंकित करने वाले, इस औरत के दिल की गहराईयों में जाप कर देखो, मैं क्या कर रही हूँ, किस लिए कर रही कोई फाइदा नहीं आपके दिल की गहराईयों में छांपने से, वहां सिर्फ नफरती मिलेगी, बदले की भावना नजर आएगी, मगर मेरे दिल की गहराईयों में प्यार भरा हुआ है Justice शारदा देवी, आपके दिल के बदले की भावना में मेरे विश्वा को गुम्रा कर कि उसके कदम इंतकाम की तरफ बढ़ा दिये हैं अब मैं अपने दिल के प्यार से उन कदमों को वापत अपने दुनिया की तरफ लेकर आऊंगी और यह साबिद करके दिखाऊंगे जर्ट साइबा कि मोहबत और बदले की जन्ग में बदला हार जाता है और मोहबत की जीत होती यही थाबिद करके दिखाऊंगे विश्वा ओ विश्वा ओ विश्वा ओ लाए क्यों चिला रही हो कुछ नहीं मैं डबला ना भूल गए जरा डबल देना प्लीज इस लड़की को घर में लाकर मैं खुद मुस्वात में फंस गया यलो थेंक्यू पिता जी मैं आगिया आपका पोता लाया मुबार्व को आपका पोतारे मैं तुझे इस सब्सक्राइब द़या आठागिया दूसको फिर गदा यह जा जी मैं इसको अठागे तोड़ा लाऊ यह खुद मेर साथा चल कर घवा गया देख है कितना पौला पाला बच्चा है इ आपको जैसी है आपको जैसे हैं you फुले के भीने प्रदाशन को आपको यह है जाने नलए मेरे प्रणी बहल मारे की बहली है मेरा मतलब है आपका पूताि पहली बार इस घर में आया है कß तो टuk स्वा attacking बढ़ेगा, खमाएए ना, खमाएए ना लारे, वो दो उसके आपटे रखड़े बिस्कुट का पैकेट, वो भी आपकी कंपली का नकली, हाट, मुझे ली जाए कम से कम एक लारी दे दीजिए मैंने ठीक से सुना नहीं, क्या चाहिए अमा कम से कम एक बेंस लारी दे दीजिए, ससु जी लारी चाहिए लारी का फोड़ो नहीं मिलने वारा बहुत बहुत ऑट-बहुत प्लास्तिक बोटल मिलेगी कंजी पिलाने के लिए साथ यंद बें पहुता के लिए हुआ ह? नगी मिनमी तुम कता में? भाप जी नहीं झाटती वैभी फॉट कर जो राई दने कीम पर किसी सुथ है नहीं रड़ी बड़ा मर जाएगा मैं क्यों मरू तू मत तेरा भाग मरे ये जलने जलाने का प्रोग्राम बाद में करना ये तुम्हारा घरेलू मामला है मेरे पास इसके हाथ का लिखा हुआ एक कागज है जिसमें इसने लिखा है कि जब इसके बच्चा होगा तो ये उसको एक लारी देगा और इसके देसकत पर देखिए लारी निकलो लारी निकालो मेरे तु तक्दीर खराब है अब जल्दी करा जल्दी करा अब बक्षे अब बादे दूस पर दोगा तुम लोग इंसान हो के जानवर हो बिलकुल इंसान है अपना और देश का भला सोचने वाले इस दूद को पीकर बच्चे मर जाएंगे देश के अबादी कम हो जाएगी और हमारा देश उनती के रास्ते पर निकल जाएगा इस तरह हमारा बैंक बैलनस भी बढ़ जाएगा एक दूद के तीर से दो शिकार आज तक तक तुमने इतने जल्म किये मैं सैता रहा है मगर आप तुम मेरी फैक्टरी में बनायोवे दूद में मिलावट करके मासूम बच्चों की जिंदगी से खेलने की कोशिश कर रहे हो अब मैं चुप नहीं रहूंगा जब तुम्हें रहना पड़ेगा क्योंकि तुम हमारी समगली की दुनिया से बाहर हो ममगर मैंने तुमारा नाम समगली की दुनिया में इतनी दूर तक पहुचा दिया है कि अगर तुमने मूग क्षोने की कशिश की तो मैं तुम्हें इतनी मुद्दत के लिए जेल भिजवा दूँगा कि जेल का दर्वाजा तुम बस जिंदगी भर नहीं खुलेगा अबे तो नाइटिसे साडक के बीच ये लारी घड़ी कर दी मैंने विश्वा नहीं विश्व प्रसाप कहो और सिधी तरह से लारी आप पुलिस स्टेशन की तरफ ले चलो अच्छा तो ये बात है अबे देख अबे तुने मेरा रास्ता रोखने की कोशिश की तुम्हा तेरा सब कुचल डानो अबे क्यों मेरे हातों कुत्ते की मौत मरना चाहता है आखनी बार कह रहा हूं सिधी तरह लारिया पुलिस स्टेशन ले चल अबे लारिया वापिस कैसे जाएंगे इस से पहले शेरा तुझे कच्छा खा जाएगा और पड़ा इसको कीवा करेंगे दो पल्ड़ाप्ड़ वरईयाroll कि अजए झाल कर दो हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है के खूली कि तुमरे ते कि अपस घंई भार छुआॴ मोर्यार्फ थाजर। विश्वा, ये तुमने क्या गजब कर डाला? ठकर से बदला देने के खातिर तुमने गरीब और मासुम बच्चों के पीने वाले दूद को बरबात कर दिया? दूद को बरबात करने से गरीब और मासुम बच्चों की जिंदिगा बरबात होने से बच गई उस दूस में खतनाख जहर की मिला बढ़ थी जो तुम्हारे पिदाजी की फेक्टरी से आया था छूट बिल्कुल छूट के सब तुम जान बुछ कर कर रहे हूँ शार्दा देवी ने तुम्हारे जान बख्ष कर तुम पर एहसान किया है तुम्हारे दिल और दिमाग में बदले का जहर भर दिया उस नागिन में लटा फिश्वा शार्दा देवी के लिए नागिन का लफ्ष फिर से स्तमाल किया तो इन लाडियों के साथ तुम्हें भी खाई में फेक दूँगा विश्वा येका वरत के नागिन कहकर औरत मत करो औरत माँ होती है, माँ आसुओं के मुस्कुरहट में बदल लेती है माँ नफ्रत नहीं, प्यार खिकाती है वो जुम और अस्ताचार नहीं, अमन और शंथी का पीगाम देती है माँ नाम है बलीदान का कुर्बानी का और उसकी चीती जगती तस्वीर है शार्दा तेभी इसकी कोक से मैंने जनम लिया है वो मेरी जन्नी है, मेरी माँ है माँ? हराम खौर, तुने अपने बाप को थपड मारा? पिताजी मैंने तो आप ही किया का पालन किया आपने खुद ही कहा था जो कोई भी लाल फोन उठाए सब पड़ मार मार के उसका गाल लाल कर देना आपका हुआ के नहीं? मेरी आगया के पालन का मतब तू मुझको थपड़ आरेगा अच्छी बात दस्वर अभी बतादू उचको प्राम नमबर मैं शिराब बॉल रहा हूँ उस विश्वा के बच्चे ने हमारी दसकी दस लारीं को दूद के डबक्स में थक्रमार के नाशे ठखे लेग है यह? तुम यहीं आजा आप लोगों यह मिशन है तो बहुत खतरनाक लेकिन इस काम को हिंदुस्तान में सिर्फ ठकर ही कर सकता है ठकर की टकर में करने वाला दूसरा कोई नहीं है मिशन ठकर माना कि आप बहुत होशार है मगर यह डानमाइट, मशीन गन, LMG, हैंड बंस वगरा वगरा यह सब कैसे जाएगा जाएगा मिशन रेड बलर्ड, हंडर परसंड जाएगा मेरी ट्रांस्पोर्ट कंपणी की सौ लारिया अनाज के नीचे समग्लिग का समान ऐसे चुपा के ले जाती है जैसे ओरतें मेकप के नीचे बढ़ापे की जुर्याँ चुपा के ले जाती है मगर सुना हाए कि इंडिया का इंटेलिजन डिपार्च्बेंट बहुत चलाख है अगर कभी कोई लारी पकड़ा गया दाओ अवल तो ऐसा हो गया नहीं मिस्टर स्मॉल और अगर इत्फाक से हो भी गया हमारा नाम नहीं आएगा है कि मेरी तमाम लारीया वहां नाम पर नहीं हैं मेरे ड्राइवर और क्लीन नाम पर अलगर इत्फाक से वह लाज़ और राइव और अग्यारों के साथ पकड़ी जाती हैं तो बोलोग भंजाएंगे अपर अनुन के खराश तक नहीं आपको इस तरह के साव बैग और पहुंचा दिया जाएंगे, ओक्यू सिकंदरलाल ठकर का खेल खतम करने का एक ही रास्ता है उसकी बेनामी लॉडियों की फाइल और उस फाइल को हसल करने के लिए हमें उसके क्लब में जाना होगा कर दो हनुट एक, दो, तीन, चार, पात, छे, साथ, आट एक, दो, तीन, चार, प्यार चाहिए कितनी बार, पाच्छे साथ, आट, नो, दस, बस, बस, आरे बस, एक, दो, तीन, चार, प्यार चाहिए कितनी बार, पाच्छे साथ, आट, नो, दस, बस, बस, आरे बस कभू तर्बा कभू तर्बास बबास करते हैं हम जुबास साथ परवाज तर्बा कभू तर्बा कभू तर्बास बबास करते हैं हम जुबास साथ परवाज तुर्की बा तुर्की हिंदी वा हिंदी तुर्की बा तुर्की हिंदी वा हिंदी तुर्की बार तुर्की, हिंदे बाहिंदे एक दो तीन चार क्यार चाहिए कितनी बात पाच्छे साथ आठ नो दस बस बस औरे बस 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 करते बस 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 बसकाわか। है करते पाप करते करता चाहे चुपालों ती जरी तालों में चाहे दुबादो इसे प्यालों में एक तो पीन चाल पाच्छे साथ हट चाहे चुपालों ती जरी तालों में चाहे दुबादो इसे प्यालों में पीछा करेगी ये दिल की आवाद कबो तरबास कबो तरबास कबो तरबास बबास करते हैं हम जबास साथ परवाज तुर्की बाद तुर्की हिंदी वा हिंदी तुर्की बाद तुर्की हिंदी वा हिंदी एक तो पिंचा प्यार चाहिए कितनी बाद पाच्छे साथ आठ नो दस बस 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 shipping कि अंच डे तौ यृपक कर दो गृपक कर दो या ला सा कर प्लसादा ला ला लुष? रुष? ठेखे हम चद लोड़ा के रहेंगे रचेघो, पैसे के ठेखे तेरे हम चुडा के रहेंगे कम तो नहीं हम ऐ बंदा नवाज करते हैं हम जुबा साथ परवाज करते हैं हम जुबा साथ परवाज तरकी बातर के खिंदी बाहिंदी तो फ्यार चाहिए कितनी बाता बस, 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 बस लटा या इस स stiff नाचने में शरम नहीं आती षर मेरे साथ लटा बादा लटा लेकिन आज तू एक शराबी के साथ जलील ड्राइवर के साहथ भरी मैफिल में नाच रही थी मैं जान दे दूगा पेती लेकिन अपनी इज़त को इस तरह खुले आम बरबाद नहीं होने दूगा नहीं पिता जी मैं आपके इज़त बरबाद नहीं कर रही हूं बलके आप बरसों से अपनी इज़त खुद बरबाद कर रही है आपकी नजरों में वो लोग अच्छी ही, जो अपनी देश की दावलत को विदेशों में चुपा कर रखते हैं उन जैसे नीच लोगों से रिष्टा जोनना, आपकी नजरों में इज़त की बात है मगर अपनी हिम्मत के पेरों पे खड़े एक देश प्रेमी से रिष्टा जोनना, आपकी नजरों में गुना है, पाप है पिता जी, एक बात और बता दूँ, आप जिसे दो कोडी का ड्राइवर समझ रहे हैं, वो कोई मामूल इंसान नहीं है, वो विश्वा है, कानून के रखवाली करने वाली, च्यारदा देवी का बेटा क्या है? वो? वो? हाँ, और मैं उसके साथ क्यों नाच रही थी, क्यों गा रही थी, अगर ये राज आपको जानना है, तो अपने दो सिकंदलाल ठकर के बर्टे पाटी पर आजाए, तो सच्चा ही क्या है, आपको खुद बखुद मालू हो जाएगी थक्कर साफ जिल्दाबाद, अमरहे ! अपनी साल्गिरा की मबारकबादी के साथ-साथ एक और मबारकबादी भी कबूल कर लीजिए एक और मुबारकबादी? वो क्या है? वो यह है कि आज से आपकी सौ लोरियां आपके कपदे से जा रही है इसे बड़े बुज्स से आज आज आप हमेशा के लिए आजाद हो गए उसी की मुबारकबादी दे रहाऊ ठकर नाऊ अच्छा मेरी 100 लारिया मेरे कबजे से जा रही है किसोशीमें खुशी की cualquier सब doing water आ अपने ड्राइबर ओक्लीनरों के नाम कर दी है और उनका हिसावाँ सरकार को नहीं भीतते इस खुशीमें अ अच्छा तरहाँ कि अधिवाराँ की तौबूत है कि तमाम लारिया मेरे नाम की थाप्सकार ब görब के स्बर्सकारा आई है आपके नहीं हम Ф confirming कि प्रवा जिर्मत कर सकता हूं में ख़बर मिली है के आप गयर करनुनी तरीके से लौरियों के मालिक हैं और ये तमाम लौरिया आ बेदामी तरीके से चला रहे हैं कोई गारी बेनामी नहीं सबी ड्राइवरों के नाम पर हैं क्यों अपनी गारी लेका चले जाएंगे क्या है कि ये सब लोग शक्कर साथ की बहुत इज़त करते हैं इसलिए अपने गारिया इनके घर के सामने रखते हैं कर दो अब करते हैं आधा बाया आए जयेता घर जाए अधाल गर्या थे रहाओं अधाया चलो बाई अपने अपनी गारी या ले जाओने तो ठकड़ सब नाराज हो जएंगे हो कर दो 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 कि तरह थे खार शटर साथ हम है लुट ख़बर मिली थी हम जा रहे है कि अब यहां सारी दुनिया को पता चल जाएगा कि आपका नम सिर्फ सब्सकंदा लुटकर नहीं, आप इल के भी शिकंदर है, आपने अपने नौकरों को सौ लोरियां दान में दे दी, रहा, वा, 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 आच्छा, फकड़ चाहिए, आइए, शो अघ्र कर् आपकी सारी लारियां एक साथ चले जाने का मुझे बहुत दुख हो रहा है विश्वर परशाद अपना दुख और अपनी जूटी हमदर्दियां समाल कर रखना तुमारे बुरे वक्त में तुमारे बहुत काम आएंगी यह सब तुमारी बेटी की चाल थी उसे दो कोडी के ड अच्छा मैं चलता हूँ पिता जी इसने तो हम सब का टाइप बिगाड़ दिया सौ लारियां सरकार के पास चली गए और यह जा रहा अपने होने वाले दामाद के पास मैं अब कहा जाओं मेरी शादी का क्या हो अब मरता क्यों है तेरी शादी होगी और इसी लटा से होगी अगर इससे पहले ही इन लोगों से निबटना होगा आज हिम्मद विश्वा की है और दिमाग जस्टेश शारदा देवी का अब देख दिमाग से दिमाग को मार कर हिम्मद की हाथ में हटकड़ी कैसे पैनाता हूँ यह विश्वा अभी तक क्यों नहीं आया क्या वक्त वक्त तुम्हें मैं बदाता हूँ जस्टिस शारदा देवी इस वक्त ठीक रात के आठ बच कर चालीस मिनट हुए हैं और यह मेरा हमेशा तुम्हारे घर में आने का वक्त है इस वक्त यहां क्या करने आया हो पच्चीस साल पहले मैंने जो गल्ती की थी उस गल्ती को आज स इस नागिन की छतर शाय में अपल रहा है तुम्हें बिल्कुल सही कहा तुम्हें मगर अब वो सफोला नहीं रहा बलके नाग बन चुका है शंकर भगवान के गले वाला नाग जो पापियों को ढून ढून कर डसता है और तुम बहुत मुदत तक अपने गुनेगार तेरे जूटके चादर चड़ा कर बढ़ते रहे मगर अब तुमारे तेरे से चादर हटने का वक्त आ गया है अब अगर तुम ये दुनिया छोड़कर भी भाग जा तो विश्वा तुम्हें उस दुनिया में आकर मौत की नीन सुनाना इतना आसान काम नहीं है इस ठकर से तो मौत है और अगर इतफाक से मौत करीब आती भी है तो अपनी चाल की जाल में उसे ऐसे फांस लेता है जैसे आज मैं तुम्हें फांसने आया हूँ इस बार मुझे मुझे मौत से तुम बचाओगी और देखो कर दो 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 मा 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 अपने चाहने वालों को अपने घर में नपाकर घबराने की जुरूत नहीं है क्योंकि वो जिन्दा सही सलामत मेरे पास है और अगर तुम उनको हमेशा के लिए जिम्दा देखना चाहते हो तो एक काम करो इसमत तुमारे घर के बाहर मेरे आदमी कार लिए खड़े हैं चुप चाप उस कार में जाकर बैट जओ वो तुम्हें तुम्हारे चाहने वालों पने पहुचा देंगी कुल वैसे लगा तुम सिर्फ तड़कों पे लारी तेज नहीं चलाते हो बिलके मुझे मैदान में जबान भी काफी तेज चलाते हो आपके आदालत में इसाफ की देवी की आँखों पर पट्टीया बंदी जाती है मगर मेरे इसाफ दालत में आपके जबान पर तला लगाया गया है खामुशी से सुनिये इस घद्दार में मुझे बहुत धोके दिये मंड़ब से मेरी होने वाली बहु को भगा कर ले गया अगर इस चुर्म में मैं इसके टांगों को तुड़वा दूँ तो आप अपने कानुन तफा Theram心 3202 के तहट मुझे बजरिम करार देने का कोई हक नहीं रखती है इस दि 노래 इन हातों से मुझे बजब काति लाना हम्या किया और अगर मैं इसके इन हातों को तोड़़ँ आप अपने कानून के101 के तहत हैं मुझे मुझरम और कोया हकई ने लगती है इसके बाद इस मुझे से मेरी 100 लारिया छेलीategозмीने चानलीक और कि लो आप अपने कानून के तफ़ा तंतों के तहत हैं मुझे सजा मौद के तोय हक अगा लेकिन अगर ये मेरा सिर्फ एक काम करे इस मुल्क में दैशत पहलाने के लिए खतनाक हत्यारों से भरीवी लारी को सरत के पार ले जाए मैं जुर्म माफ करूंगा और मैं ये भी जानता था कि ये इसकाम के लिए राजी नहीं होगा इसलिए मैं इसकी मा और इसकी माशुका को अगवा करके ले आया और अगर इसके बाजूद ये इसकाम के लिए राजी नहीं वा तो मैं दोनों को कतल करवा दूँगा और इन दोनों के इतने छोटे छोटे खरिदने वालों में से नहीं है विश्वा देश बक्त है प्यार और मम्ता के लिए अपनी मात्र बोमी के साथ गद्दारी नहीं करेगा मुझे वालूम है कि आप लोग बहुत देश भक्त कसम के लोग हैं मेरे पास कुछ ऐसे तोफे हैं जो मैं देश भक्तों को पेश करता हूं तो वह सीदे वफादारी से घद्दारी पुतर आती है नहीं ना पेश करूं है हमेरे बड़े का केक लाओ तो अधरी दाड़ी अगर तुमने मेरा काम करने से इंकार किया तो तुम्हें भी दो कौफिन तोफे में पेश किये जाएंगे एक में तुम्हारी मा की लाश होगी और दूसरी में लता की लाश होगी और अगर तुमने मेरा काम किया हाथियारों को सहरत के पार पहुचा दिया तो दोनों को सही सलामत तुम्हारे हवाले कर दिया जाएगा बड़ा आसान सा सौदा है फैसला तुम्हारे हाथ में है एक लाश एट लाश लेकर जाना कहा है तुम सिर्फ लाश ले जाओ तो कौन से रासे से जाना है कौन सी मंजिल पर पहुचना है यह तुम्हे रासे में बता दिया जाएगा इस गाड़ी में क्या है कबूतर कबूतर इसके पेट के अंदर क्या है विश्वा हालो इंस्पेक्टर साब साहब ये विश्वा है इसने हाइवेवेपर स्मगलिंग के बारे में कई बार खबर देकर हमारे डिपार्टमेंट की मदद की है ये बड़ा अच्छा आदमी है इसके अलावा ये ट्रक ड्राइवरों को ट्रक का मालिक बनाने वाला सोशिलिस्ट है हवलार गेट खोल दो है र हूाहा! हूहह! हाह! वष्वा! बखिसलाओ! तर दोड़ एकेक कुस! कमान वष्वा! हन्देउ! चलाओ! YaaAAAH! Aaaaaaaaah! C Honor, C Honor! कि यहां तक वफादारी निवाते निवाते आखिर गदारी पर उतर आए इस गदारी का अंजाम जानते हो अंजाम के धम के बाद में देना ठकर इससे पहले एक बार केविन की तरफ देख ले इस वक्त तेरा बेटा मेरे कफ़े में है अगर तुझे तेरे बेटे की जिन्दगी प्यारी है तो मेरे लोगों को मेरे हवाले कर दे अच्छी बात है मुझे तुम्हारा सौदा मन्जूर है अपने लोगों को ले जाओ मेरे बेटा मेरे हवाले कर दो है साजर चलो साजर आपतá बम्हार Mill कर फ्रहाले कर य ठiaओ खेड़िय्टwhat हो राः भू खूच्छी प्रोगों का दीफ Kenneth हूँ हूँ खूँ हूँ हूँ हुआ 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 ह SUSta कि टूआए छजाज डिह! कि भूएए! कि एूएए! कि एूएए! कि एूएए! कुई कुई त Lazarus झाल हुड बुम के बुम हुआ। हेझ! हेझ ! हेझ ! हेझ ! मेरी मौत देखना चाती है हुग माजी! माजी, जल्थ ठाइगे! जल्थ! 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 सार की कासम। तुहारे कानूं की कासमा जào, यहार जामा! इस करिंदे ने इतने चुर्म किया है अगर इसे हजानों सजा दी जाए फिर भी इसके लिए कम है इसे मारी बहन जिसकी शादी होने वाली ती उसकी इस्थ को पाप के पैरोता ने कुछ रुआ कर उसका खून करवा दिया अगर इसके पद्ले मैं इसके पैर सूर दूँ खनून के तफ़ा 344 के तायत मुझे मुझे मुझरी मत ठराएगा यालार इस जलिल ने मेरे पिताजी का पेरहमी से कतल किया और बच्पन मैं मुझे मा की गोस्ते छीट कर तरही के आजमें चलने के लिए फेक दिया मिरा कचूर क्या था इस चुर्म अगर मैं इसके हाथ तोर दूँ तो आप अपने कनून के दफ़ा 506 के तायत मुझे सदाबर मत ठराएगा यालार इस देश जोही ने देश के अमन बरबात किया मासूम बेगुनाओ की चाली इस चुर्म में अगर मैं इसके पापी शरी से इसकी चाल निकलनाओ तो आप इंखुनी और कातिल गरार मत ढ़तीजियेगा तुम्हे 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 तुम्ह पिटा जी और बेबाव और पिता जी आप दादा जी बनने वाले हैं पिता जी हम लोगों ने पैसला किया है कि अपने होने वाले पश्चे का दाफ आपके नाम भी रखेगे पिता जी मुच अमा सूरुन कि देश भरत कूद का मात रभ्भमी के नाम पर जान की बाजी लगाने वाले के नाम पर उसके नाम रखना बिटी। उसका नाम विशो रखना सिकंदरलाल ठककर के जर्मों की बुनियाद पर अदालत ने उसे उमर गैद की सजा सुना दी जस्टिस शारदा देवी ने विश्व परताब के मुकदमे में जो फैस्टा सुनाया था अदालत ने उसे हक बजानिब करार दिया फिर भी विश्व परताब ने अपने जर्म का इकबाल किया आदालत ने उसे सजा दी मगर वो बहुत जल्द सजा भुगत कर वापस आ गया जाओ सनम्